Dear students, welcome back. Part three यदि आप फॉलो कर रहे हैं UGC-NET सीरीज के Past Year Paper Analysis को, तो आपको पता होगा कि मैं पार्ट थ्री में हम लोग अभी हैं, जहां दो हज़ार चौदह से दो हज़ार सोलह के पांच साइकिल के थीम वाइज पेपर एनालाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। उसी क्रम में आज I R के क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे मैं आपको एक डिस्क्लेमर दे दूं कि चूंकि बहुत सारे एग्जाम अभी एक साथ आ गए हैं, पीजीईटी है, सीयूसेट है एंड मेनी मेनी अदर्स और UGC-NET, तो मैं बहुत टाइम प्रेशर में फील कर रहा हूं। मैंने बहुत एडिशनल इन्फॉर्मेशन इसमें नहीं दिया है जिससे कि झटपट ये वीडियो ला सके। एटलीस्ट आपको बहुत कुछ पता लग जाएगा मेरे बोलने से। मैंने लिखा कम है क्योंकि और ये वीडियो को डिले कर देता। So please bear with me. और मेरी पूरी कोशिश होगी कि UGC-NET जो जून में शायद होगी या जुलाई में, उसके पहले डेफिनेटली मैं सारे साइकिल, एक साइकिल और एक पार्ट और पार्ट फोर को कवर कर ले। इससे आपको बहुत फर्क पड़ेगा, I can tell you. So let us begin. ये सिलेबस है, मैं इसको अभी बिल्कुल डिस्कस नहीं कर रहा हूं। हर पार्ट वीडियो में मैं देता हूं, आप इसको पढ़ लीजिए, गौर से पढ़ लीजिए, इंपॉर्टेंट है, इसी से पूछे जाएंगे। अब हम लोग क्वेश्चन आंसर का दौर शुरू करते हैं। फर्स्ट जो साइकिल है वो है, यहाँ पे चूंकि लिखी हुई नहीं आ रही है, जून दो हज़ार चौदह पेपर टू है ये। चलिए यहाँ पे सॉरी कि ये आपको आ नहीं रहा है। इकतालीस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं जून दो हज़ार चौदह पेपर टू का। ये जो है आसान क्वेश्चन है, मैं मतलब ये टिक भी करता जाऊंगा, इजी है। आपको पता है ई एच कार जो है क्लासिकल रियलिज्म के प्रोपोनेंट रहे हैं और इन्होंने बुक लिखा है ट्वेंटी ईयर क्राइसिस। आप भूल नहीं सकते हैं इस बुक को। ये इंटर वॉर पीरियड की बुक है और तो इससे ए के थ्री और ए के थ्री से ही क्या, क्या ये जो क्रैक हो जाती है, और आप बाकी मिला लीजिएगा। मुझे पता है कि आप इस तरह से वीडियो यूज करते होंगे, आप पॉज करके वीडियो को खुद ही पहले मैच करने की कोशिश करते होंगे, फिर आंसर देखते होंगे और फिर आप मिलाते होंगे। तो पॉज करके इसको बाकी को भी मिला लीजिए और अपने नॉलेज को बढ़ा लीजिए, तब आगे बढ़िए। सारे बुक बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। Then यहाँ ये region assertion, globalization is a multi dimensional process. Anybody will say कि ये ट्रू है। It involves economic, political, social and cultural globalization. ये बता रहा है कि इसके कितने डायमेंशन हैं, ये भी ट्रू है। और ये बता रहा है इसके रीजन को एकदम स्पष्ट है कि ये ए है। और ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है, वेरी वेरी इजी क्वेश्चन। लेकिन ज्ञात हो कि मतलब पता हो आपको आगे कि बहुत टफ क्वेश्चन आने वाले हैं, बहुत अर्बिट क्वेश्चन भी आने वाले हैं, तो उससे घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपके काम लायक क्वेश्चन जो है वो हैं इसमें, जिससे कि आप UGC-NET निकाल लेंगे। When two combatants are so different, चलिए हिंदी में बोल देते हैं। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन ये कह रहा है कि जब दो लड़ाई करने वाले जो एंटिटी है, कंट्री या कोई भी, वो इतना अलग हो कि एक की स्ट्रेंथ कुछ एक में है और दूसरे की स्ट्रेंथ किसी एक एक में है। मान लीजिए कोई तोप में बहुत आगे है और कोई घुड़सवारी में, मतलब दोनों में कोई कंपैरिजन नहीं है। तो इस टाइप की लड़ाई को, इस टाइप के वॉर को क्या कहते हैं? ये अंग्रेजी का क्वेश्चन है, इसमें कॉमन सेंस प्लस इंग्लिश है। यदि आप वोकेबलरी जानते हैं तो इसको एसिमेट्रिक वॉर बोलेंगे। एसिमेट्रिक क्या होता है? जहां दोनों पार्टी जो है वो एकदम अलग अलग है, मतलब दोनों में कोई तुलना नहीं है, तो एसिमेट्रिक वॉर।
Name the U N fact finding mission on Gaza conflict two thousand nine report. ये कॉमन सेंस से क्रैक हो सकता है, मुझे भी इसका नाम याद नहीं था, लेकिन इतना पता था कि गोल्डिंग रिपोर्ट नहीं है, क्योंकि गोल्ड स्टोन का नाम मैंने सुना था। गोल्ड स्टोन एक डिप्लोमेट थे जिन्होंने कि ये गाजा स्ट्रिप पे जो हमास और इसराइल में जो बॉम्बिंग होती थी उसमें बहुत सिविलियन मारे गए थे, तो दो हज़ार नौ में उसमें रिपोर्ट थी। तो और गोल्डमैन सैक तो कंपनी है, गाजा रिपोर्ट तो हो नहीं सकता है, ये ये दोनों तो बाय नेम नहीं हो सकता है। इन दोनों में से मुझे लगा गोल्ड स्टोन जो है ज़्यादा अच्छा नाम है किसी डिप्लोमेट का, और यही सही हुआ। तो कॉमन सेंस से आप इसको क्रैक कर सकते हैं, जानने की जरूरत नहीं है, ये सब इंफॉर्मेशन पता भी नहीं होता इतना deeper. Under which chapter and article does the U N Security Council, Hindi में आपको बता रहा हूं कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल किस चैप्टर और आर्टिकल के तहत जो है वो इंटरनेशनल पीस को जो थ्रेट होता है उसको सिक्योरिटी काउंसिल जो है वो कंसिडर करती है, किस चैप्टर आर्टिकल के पीसफुल मीन से। मतलब वहां पे ना देखिए दो चैप्टर है, एक पीसफुल मीन से पीस को सेटल करना है और दूसरा है बाय फोर्स, यदि नहीं हो पाए तो वो चैप्टर सिक्स जो है वो पीसफुल मीन से है और चैप्टर सेवन जो है बाय फोर्स है सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा। उसमें जो चैप्टर सिक्स एंड हाफ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट मैं बता रहा हूँ, ये क्वेश्चन पूछते हैं, वो है बीच कहीं है तो नहीं, six chapter six and half तो हो नहीं सकता है, लेकिन जो पीस कीपिंग मिशन है यूएन का वो चैप्टर सिक्स और चैप्टर सेवन के बीच में माना जाता है, इसलिए उसको chapter six and half endeavour बोलते हैं यूनाइटेड नेशन का। तो यहाँ पे चूंकि पीसफुल मीन से है तो ये दो तो होगा नहीं, इसी दो में होगा, छत्तीस या तैंतीस आप गेस कर सकते हैं। तो थर्टी थ्री नंबर आर्टिकल जो है वो इससे डील करता है। अब यहाँ पे एक आपको क्लू ये मिलता है कि इसके जितने चैप्टर और आर्टिकल है मैंने दे दिया, I R guide में मैंने इसको एक टेबल बना के दे दिया, उसको रट लीजिए, उससे आपको बहुत फायदा होगा। एक दो क्वेश्चन और इसमें पूछे गए हैं। छियालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, which of the following are correct feature of the modern institution in of international law. मतलब जो इंटरनेशनल लॉ जो अभी प्रेजेंट है उसका इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट के बारे में इसमें से कौन सा सही है। तो अब इसमें यदि आप अगेन कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, आप यहाँ पे देखिए पहले आंसर पे जाइए, आंसर कहता है कि तीन करेक्ट है, इसका मतलब ये क्वेश्चन बेसिकली ये कहता है कि इसमें से कौन सा इनकरेक्ट है, केवल एक ही इनकरेक्ट होगा। अब जब पहला ही आप पढ़ेंगे ना यूनिलैटरल लेजिस्लेशन, यूनिलैटरल मतलब मतलब होता है कि एक तरफा लेजिस्लेशन बना दिया जाए, मतलब एक तरफा लॉ बना दिया जाए। क्या इंटरनेशनल लॉ में कभी ऐसा होगा कि बिना किसी की सुने हुए आप एक तरफा लॉ बना देंगे? तो ये अपने आप में रॉन्ग है। तो वन को निकाल दीजिए, तो वन को यदि आप निकालेंगे तो क्या बच जाएगा, टू थ्री फोर, बाकी मतलब चूंकि एक ही गलत है तो आपका ये क्रैक हो जाता है, बाकी पढ़ लीजिएगा आप कॉमन सेंस से। The U N conference well known as Copenhagen COP fifteen dealt with the issue of, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। ये कह रहा है कोपेनहेगन का जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी हुई थी, सी ओ पी कहते हैं, जो पंद्रह पंद्रह नंबर की पार्टी, मतलब सीओपी फिफ्टीन। सीओपी क्या है, नाइनटीन नाइंटी टू में रियो समिट हुआ, वहां पे United Nation Framework Convention on Climate Change U N F triple C adopt किया गया। उसके जो साइनिंग थे पार्टी, उसको उसकी कॉन्फ्रेंस हर साल हर साल होनी निश्चित हुई क्लाइमेट चेंज पे, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी। अभी तक जो है छब्बीस हो चुके हैं, अब सत्ताईस होने वाला है। तो उसमें से कॉप ट्वेंटी वन जो है, पहले कॉप थ्री लीजिए। कॉप थ्री जो है क्योटो प्रोटोकॉल है, नाइनटी क्योटो प्रोटोकॉल ये नाइनटीन नाइंटी सेवन में हुआ था। उसके बाद कॉप फिफ्टीन यहाँ पे दिया गया है, ये कोपेनहेगन है। और कॉप सबसे जो इम्पोर्टेंट है कॉप ट्वेंटी वन है, वो पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड है। तो ये जो कि दो हज़ार पंद्रह में हुई थी। तो ये सब क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है। तो ये बहुत ही आसान है, जस्ट आपको ये बताना है किससे रिलेटेड है। अड़तालीस नंबर देखिए, मैच करना है। अब ये सब ऑर्गेनाइजेशन थोड़े छुपे हुए हैं। ओ ए एस वैसे मैंने I R guide में दिया, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अमेरिकन स्टेट कब बना है। ये यहाँ पे एक ना मागरेब, जो अरब मार्ग्रेव मैग्रेव मैगरेव कर लीजिए यूनियन, इससे क्वेश्चन काफी पूछा जाता है कि मैगरेव रीजन कौन सा अफ्रीका में है। तो एक तरह का वो जो मेडिटेरियन सी से मिला हुआ है नॉर्थ वेस्ट साइड का, नॉर्थ एंड नॉर्थ वेस्ट, उसको मैगरेव स्टेट बोलते हैं। देख लीजिए, मैं मेमोरी से बोल रहा हूँ कि ये, ये ज्योग्राफिकल एरिया ठीक है, लेकिन पढ़ लीजिएगा नेट पे मैगरेव को और कौन से स्टेट है, इससे भी आपको क्वेश्चन आ सकता है। शॉर्ट में उसको ए एम यू कहते हैं। अब मैंने इसको कैसे क्रैक किया कि जो सीटो है वो मुझे याद था कि जो अब खत्म हो गया है, जिसमें पाकिस्तान भी मेंबर था, ये कोल्ड वॉर के टाइम में बनी थी ये सीटो और सेंटो, तो नाइनटीन फिफ्टी फोर में इसका जन्म हुआ था। तो डी का थ्री और डी के थ्री से जो है क्रैक हो जाता है। अब इसको रोक करके देख लीजिएगा, ये सब ऑर्गेनाइजेशन का कब सेटअप हुआ है, इससे याद कर लीजिएगा। उनचास नंबर क्वेश्चन चलिए देखते हैं। Region assertion, India is pursuing a positive asymmetry in South of Asia. अब देखिए एसिमेट्री, अभी आपने देखा एसिमेट्रिकल, पॉजिटिव एसिमेट्री का मतलब है साउथ एशिया में कि इंडिया सबसे बलशाली देश दिखना चाहता है साउथ एशिया में, और कंट्री इसके आमने सामने नहीं होना चाहिए, Pakistan, Maldives, Bangladesh, Nepal, Bhutan, asymmetrical positively. तो ये ट्रू है। इंडिया is strategically constrained होना चाहिए, कंटेन्ड लिखा है, constrained by China Pakistan partnership, लेकिन चाइना पाकिस्तान पार्टनरशिप इसको इस विजन में इसको प्रॉब्लम क्रिएट करता है, तो ये भी ट्रू है। लेकिन चूंकि इसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा, ये अलग बात कर रहा है, ये अलग बात कर रहा है, इसलिए बी इसका ऑफिशियल आंसर और सही भी है। अब यहाँ पे आइए, ये क्वेश्चन बहुत टफ है, अर्बिट है कि इसके इस बुक का ऑथर कौन है। Pakistan arms procurement and military buildup blah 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 in search of policy, मुझे नहीं पता है और मैंने बस देखा कि इसका आंसर है सी। आप भी याद कर लीजिए, I don't know ये आने वाला कभी है भी कि नहीं। अब आइए हम लोग आते हैं जून दो हज़ार चौदह पेपर थ्री में। अब इसको देखिए, इसको मैंने क्रैक कैसे किया, मुझे भी बहुत ज्यादा पता इसमें नहीं था, लेकिन ये मैंने कहीं पढ़ा था कि चंद्रा मोहंती जो है पोस्ट कॉलोनियलिज्म से रिलेटेड हैं, तो ये डी का टू से ये क्रैक हो जाता है। फॉर्चुनेटली यदि इससे आगे होता तो मुझे भी परेशानी होती। बाकी आप रोक करके पढ़ लीजिए, बहुत ज्यादा पॉपुलर नहीं है लेकिन ये इंपॉर्टेंट जरूर है क्योंकि सांद्रा व्हाइटवर्थ बहुत इंपॉर्टेंट है, हुपर भी इंपॉर्टेंट है, तो इन सबको देख लीजिए, आपको आगे बहुत एग्जाम में हेल्प होगा। पॉज करके वीडियो को देखिए। ये क्वेश्चन बहुत आसान है अगेन कि globalization signifies which of the following, तो टाइम स्पेस कंप्रेशन है, integration of the world economy है, growth of supra territorial relation, मतलब कि नेशन से उठ करके जो मल्टी मतलब रीजनल ऑर्गेनाइजेशन बनते हैं, यूरोपियन यूनियन, एशियन, इस टाइप के, सार्क, बिमस्टेक, उसका जमाना है। और मतलब कि पीपल पीपल कांटेक्ट भी होता है ग्लोबल लेवल पे, ठीक है, इंटरकनेक्टेडनेस है, तो ऑल ऑफ the above आसान है। ऑल ऑफ the above जहां हो तो मैंने आपको हमेशा बताया है कि उसको ज्यादा चूज करने की कोशिश कीजिए, वो हमेशा सही होता है। इसमें भी, इस पेपर सब में भी यही है, जहां भी ऑल ऑफ the above है ऑलमोस्ट सभी जगह वही सही है। Who said the following? In crucial situation, however, the ultimate concern of states is not for power but for security. अब देखिए ये जो व्यू है इसको बोलते हैं डिफेंसिव नियो रियलिज्म, जहां पे कि ये माना जाता है कि स्टेट जो है, नेशन स्टेट, वो पावर मैक्सिमाइजर नहीं है बल्कि वो सिक्योरिटी मैक्सिमाइजर है। सिक्योरिटी वो इंश्योर करना चाहते हैं, पावर एक माध्यम है सिक्योरिटी का। इस तरह का व्यू रखने वाले जो हैं वो केनेथ वॉल्ज हैं, रॉबर्ट जर्विस हैं और बहुत सारे और जो हैं डिफेंसिव नियो रियलिस्ट हैं। जो ऑफेंसिव नियो रियलिस्ट हैं लाइक जॉन मेर्सियमर, वो इससे उल्टा, उनका कहना है कि स्टेट बेसिकली पावर मैक्सिमाइजर है, वो हेजमन बनना चाहते हैं, रीजनल हेजमन। Who has, तो इसका आंसर हो जाएगा केनेथ वॉल्ज। केनेथ वॉल्ज के बारे में आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये जनक हैं नियो रियलिज्म के, या स्ट्रक्चरल रियलिज्म भी इसको कहते हैं। नाइनटीन सेवेंटी नाइन में इसकी उनकी जो बुक थी थ्योरी ऑफ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, उसमें इन्होंने स्ट्रक्चरल रियलिज्म की नींव रखी थी। इसके अलावा केनेथ वॉल्ज ने जो है three images of international politics भी देखा था और वो थ्री लेवल ऑफ एनालिसिस भी थी, जिसमें कि इंडिविजुअल और नेशन स्टेट और फिर सिस्टम लेवल एनालिसिस थी। Who has proposed a three tied three tiered sorry three tiered मतलब एक दो तीन three tiered conception of international law based on Mora Mora Moravis new liberalism. Anyways, ये क्वेश्चन इतना अर्बिट है, इसका आंसर है बी। आप इसके बारे में नेट पे जाके पढ़ लीजिए। अगेन एक orbit question, institutionalist approach of international political economy draws on theories from. इसका आंसर इन्होंने दिया है डेलीगेशन एजेंसी। मैं इस पर कोई कमेंट नहीं करूंगा, नेट पे जाके पढ़ लीजिए। इन दोनों में मैं क्वेश्चन मार्क कर रहा हूं, ये अधूरा है अभी, यदि आप इसको नहीं पढ़ते हैं जरूर जाके पढ़ लीजिएगा। ये क्वेश्चन बहुत मुश्किल नहीं है क्योंकि ये बहुत रिपीटेटिव आया है। एन एजेंडा फॉर पीस जो है ये बोट्रोस बोट्रोस गाली नाइनटीन नाइंटी टू में जब यू एन के सेक्रेटरी जनरल थे उन्होंने ये रिपोर्ट को लिखा था। उसमें जो है वर्ल्ड में कैसे पीस लाया जाए, जो पीस मेकिंग जो एफर्ट है उसके बारे में सारा कुछ था। और उसमें एक क्रम था जो कि बहुत ही नेचुरल है कि सबसे पहले जो है प्रिवेंटिव डिप्लोमेसी होगी, तो दो से शुरू होगा, दो से शुरू होता हो चूंकि एक ही है इसलिए कोई इशू नहीं, क्रैक हो गया तो इसके आगे देख लीजिए। उसके बाद पीस मेकिंग होगा, फिर पीस कीपिंग होगा और फिर पोस्ट कॉन्फ्लिक्ट पीस बिल्डिंग होगा। तो इस तरह से ये क्रम था। Easy question, who said that the United State is not simply a super power, it is a hyper power, उससे भी ज्यादा। तो ये क्वेश्चन थोड़ा अर्बिट है। ये फ्रांस के फ्रांस के मिनिस्टर थे ह्यूबर्ट वेड्रिन, इन्होंने कहा था। तो ठीक है, बस आप जानते हैं तो जानते हैं।
ये चलिए मैच करते हैं। ये आसान है, इसलिए आसान है कि रियो समिट जो है हम लोग सब जानते हैं नाइनटीन नाइंटी टू में रियो अर्थ समिट इन्वायरमेंट पे हुआ था और ए का फोर, और इससे ये क्रैक हो जाता है। तो बाकी जितने भी जो कॉन्फ्रेंस हुए हैं वो किस किस इशू पे हुए हैं, ये जब पॉज करके इसको रट लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे आप देख सकते हैं बी कि वियाना का जो कॉन्फ्रेंस है वो ह्यूमन राइट पे हुआ है, कैरो का जो जो कॉन्फ्रेंस है कैरो में नाइनटीन नाइंटी फोर में वो पॉपुलेशन पे हुआ, और बीजिंग में जो है वो वुमेन का जो वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस हुआ है वो। बे ऑफ पिग्स जो है मेरे कई स्टूडेंट जानते होंगे यदि आप UGC-NET की तैयारी कर रहे हैं। ये क्यूबा में एक बहुत ही क्यूरियस टाइप ऑफ इवेंट हुआ था। आपको पता है कि फिडेल कैस्ट्रो ने वहाँ बटिस्टा की जो डिक्टेटोरियल शासन था, जो कि यू एस समर्थक थे, वहाँ उसको तख्ता पलट दिया था और एक कम्युनिस्ट रेजिम की स्थापना की थी फिडेल कैस्ट्रो ने। उसको फिर से अमेरिका ने एक वहाँ पे वहाँ के जो विद्रोही लोग थे उसको हेल्प करके बे ऑफ पिग्स वहाँ पे साउथ क्यूबा में है, उसमें इनकी तख्ता पलट की कोशिश की थी फिडेल कैस्ट्रो की, उसको बे ऑफ पिग्स इंसिडेंस बोलते हैं। वो फेल हो गया था, मतलब कि फिडेल कैस्ट्रो ने उस विद्रोह को या उस रिबेलियन को या उस षड्यंत्र को खत्म कर दिया था, लेकिन उससे गुस्सा होकर के उन्होंने सोवियत रूस से हाथ मिला लिया और अमेरिका के तरफ रुख करके जो है वो न्यूक्लियर मिसाइल अपने लैंड पे खड़ा करवा लिया, जिसके चलते कि क्यूबन मिसाइल क्राइसिस नाइनटीन सिक्सटी टू में हो गई थी। तो ये जो है क्यूबन मिसाइल क्राइसिस से संबंधित है। ब्लैक विडोज जो हैं वो वुमेन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, किस कंट्री से वो बिलोंग करते हैं। अब यहाँ पे जो इनका देखिए चॉइस कितना गलत है, ये आंसर है चेचेनिया, लेकिन चेचेनिया कोई कंट्री नहीं है, ये रसिया का एक पार्ट है जो कि वहां आंदोलन कर रहे हैं सेपरेट स्टेट के लिए। तो चेचेनिया की जो है रिबेल है, ये कंट्री नहीं। अब इसको जो है क्रोनोलॉजिकली अरेंज करना है, आ, पहले कौन पहले कौन, तो ये आसान इसलिए है कि मैंने अपने आयर गाइड में भी कहा है कि जो पहला जो ट्रीटी इन्वायरमेंट पे हुआ था वो अंटार्कटिक ट्रीटी था नाइनटीन फिफ्टी नाइन में, परहैप्स मैं मेमोरी से बोल रहा हूँ। तो तीन से शुरू होता हुआ ही होगा और एक ही चूंकि चॉइस है तीन से शुरू होता है तो आपका क्रैक हो जाता है इसी से। उसके बाद आप जान सकते हैं कि पहले कौन हुआ, फिर U N law of sea हुआ, फिर क्योटो प्रोटोकॉल हुआ, ये नाइनटीन नाइंटी सेवन में हुआ था, मैंने आपको बताया है, और ये तो बाद में हुआ होगा सबसे लास्ट में। ये सबको याद भी कर लीजिए कि ये क्या था। अब यहाँ पे चूंकि एकदम बिल्कुल अर्बिट है, ये बुक्स इंडियन ऑथर के बहुत ज्यादा नोन नहीं है, तो सीधा मैं आपको आंसर बता रहा हूँ, लेकिन पॉज करके इन बुक्स को रट लीजिए, वैसे कहीं काम आ जाए इन्होंने। इंडियाज ट्राइस्ट ट्रेस्ट, कई लोग इसको ट्रेस्ट भी पढ़ते हैं, ट्राइस्ट भी पढ़ते हैं, मैं प्रोनाउंसिएशन सही नहीं कर रहा हूँ। India's tryst tryst with Asia, मतलब टेस्ट ट्राइस्ट मतलब क्या होता है, एक बार फिर से जो मतलब आपका जो एक आई टू आई मिलन होता है, मतलब किसी चीज के साथ रेंडवो कर लीजिए। India's tryst with Asia was enunciated in the vision of engagement which was articulated by, तो ट्रस्ट India tryst with destiny जो है ये बहुत फेमस स्पीच है, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में आज़ादी के समय दिया गया था नेहरू जी द्वारा। उसमें उन्होंने कहा था कि हम अपने यहाँ सिमटे नहीं रहेंगे, हमारा बहुत विशाल जो है परिप्रेक्ष्य में जो है पटल पे हमें काम करना है, एशिया के पटल पे। और उन्होंने किया भी था बांडुंग कॉन्फ्रेंस और फिर नाम, और उस समय में इंडिया जो है वो लीडर एफ्रो एशियन कंट्रीज का बन गया था। When did United Nations General Assembly Resolution two eight three two on the declaration of the Indian Ocean as a zone of peace adopted? अब देखिए जो यूनाइटेड नेशन के जो जनरल असेंबली और सिक्योरिटी काउंसिल, ये दो रिजोल्यूशन इशू करते हैं, उसके जो इंपॉर्टेंट रिजोल्यूशन है मैंने I R guide में देने की कोशिश किया, आप और उसको एक्सपेंड कर सकते हैं अपने मेहनत से, उसको जरूर जान लीजिए। टू एट थ्री टू जो है इंपॉर्टेंट है इंडियन ओशन में, जब बांग्लादेश वॉर का साया हो रहा था उस बीच में उन्होंने नाइनटीन सेवेंटी वन में उसको जोन ऑफ पीस अडॉप्ट किया था इस रिजोल्यूशन से। उसे कुछ हुआ नहीं, डिएगो गार्सिया में जो है यू एस ए ने अपना वहां पे वॉरशिप खड़ा किया और इसका कोई बहुत ज्यादा माना भी नहीं गया। अब यहाँ देखिए एजर्सन रीजन देखिए, the factors and forces that constrained Nehru's India from playing its legitimate role in Asia have either been mitigated to an extent or redefined। ठीक है, नए समय में जो है वो सब कंस्ट्रेंट जो है वो खत्म हो गए जो उस समय में थे इंडिया को एशिया में एक लार्जर रोल प्ले करने का, अब कर सकता है। रीजन ये कहता है the end of the Cold War and expansion of the strategic space for India to pursue its national interest has widened। तो ये भी सही है, दोनों सही हैं, दोनों एक्सप्लेन भी मोर और लेस करते हैं, तो ए इसका सही आंसर है। अब आइए हम लोग आते हैं दिसंबर दो हज़ार चौदह पेपर टू में। इकतालीस नंबर देखिए, सॉरी इसमें टिक आपको मारा हुआ दिख रहा होगा क्योंकि मैंने उसको ऑन करना मैं भूल गया था, पॉज था। इकतालीस नंबर जो है गेम थ्योरी, ये कह रहा है कि गेम थ्योरी का कौन सा बुक जो है वो ऐसा बुक है उसके बगैर गेम थ्योरी कल्पना नहीं की जा सकती और उस किसने लिखा है। तो ये जो बुक है the theory of games and economic behaviour, आपको गेम थ्योरी का नाम याद आते ही वॉन न्यूमैन का नाम याद आना चाहिए, उससे बड़ा कोई भी थिंकर गेम थ्योरी नहीं है। तो ये आंसर सही है, आसान है। ये पावर का ये डेफिनेशन किसने दिया, the power of man over the power का डेफिनेशन है the power of man over the minds and actions of other man. Power in a political context mean the power of man over the minds and actions of other man. तो ये हांस मर्गनथाउ जो क्लासिकल रियलिज्म के पिता हैं, इनका पॉलिटिक्स अमंग नेशन नाइनटीन फोर्टी एट को मत भूलिएगा। अब यहाँ मैच करना है, बहुत आसान है। मैं ये कह रहा हूँ कि I N F treaty मुझे हमेशा याद रहता है कि नाइनटीन एटी सेवन में हुआ है। ये one of the most important treaties में एक्चुअल में जो इंटरमीडिएट रेंज मिसाइल, जो न्यूक्लियर मिसाइल थी उसको नष्ट कर देना था रशिया मतलब यू एस एस आर और यू एस ए के बीच में, जिसने कि कोल्ड वॉर को खत्म करने में बहुत बड़ा रोल अदा किया। तो डी का वन इससे ये क्रैक हो जाता है। पॉज करके इसको बाकी को याद कर लीजिएगा, ये हमेशा पूछा जाता है, मैंने अपने I R guide में भी इसको दे दिया है।
चौवालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, which one of the following factors contributed to the emergence of new detente after cold war. Again वही घूम करके आ गया कि कोल्ड वॉर के दौरान जो है एक बार डेटॉन्ट जो है, डेटॉन्ट मतलब कि एक अच्छा रिलेशन वाला पीरियड जिसमें कि दोनों पार्टी के बीच में टेंशन कम हो जाता है, तो वो एक बार तो नाइनटीन सिक्सटी सेवन से लेके सेवेंटी फोर तक हुई थी। उसमें ही ये सब जो है ट्रीटी एंड बातचीत, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर ये सब शुरू हुई थी। जो कोल्ड वॉर के खत्म होने के टाइम में एक और एक अच्छा फेज आया था, वो I N F treaty जो नाइनटीन एटी सेवन में हुई थी, अभी आपने देखा, उसके होने के चलते आई थी रेगन और गोर्बाचोव के बीच में। अब यहाँ देखिए एजर्सन है पैंतालीस number question, India chose non alignment as a foreign policy choice in the post independence period. ये तो ट्रू है, सब जानते हैं हम लोग। NAM was an assertion of independence, equality and sovereignty, तो ठीक है, ये भी जो है एकदम ट्रू है, लेकिन ये इसको एक्सप्लेन नहीं करता है, मतलब इसके अनुसार से ये इन्होंने बी दिया है, मैं तो इसको ए बोलूंगा, लेकिन इन्होंने ऑफिशियल आंसर बी दिया है। अब इस पे आप क्वेश्चन मार्क कर रहे हैं और चेक कर लीजिए, मतलब और अपने दिमाग से सोचिए क्या होगा। I I should have gone, मतलब मैं जाता ए के लिए। The demand for new international economic order neo, ये मैंने कितनी बार पढ़ा, ये इतना इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए कि आप इसको भूल नहीं सकते हैं। नियो जो है वो डेवलपिंग नेशंस जो थे यूनाइटेड नेशन में, वो जमा हुए थे, एक कॉन्फ्रेंस हुआ था जो अभी भी चल रहा है, उसके परमानेंट सेक्रेटरीट है United Nation Conference on Trade and Development, UNCTAD बोलते हैं। अंकटाड के तहत जो है उन्होंने ये कहा कि जो वर्ल्ड का जो ट्रेड सिस्टम है वो अनइक्वल है, उसमें डेवलप्ड कंट्री को फायदा होता है क्योंकि जो डेवलपिंग कंट्री है वो raw material, agricultural produce, commodity ये सब सप्लाई करते हैं, जिसका कि प्राइस को हमेशा जानबूझ करके वेस्टर्न कंट्री लो रखता है, और उसको जब वो प्रोसेस कर देते हैं तो उसी फिनिश गुड का आसमान में प्राइस करके फिर से हमको बेच देते हैं, और इसके ऊपर हमारा कोई कंट्रोल भी नहीं है ट्रेड पे, टैरिफ पे एंड ऑल। तो उन सबको लेके न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर की बात हुई थी, वो टाइम टाइम फिक्स हो गया। ये नाम का जो समिट हुआ था, शायद फोर्थ समिट हुआ था अल्जीरियस में, आप चेक कर लीजिए, आगे क्वेश्चन भी है उसमें इस बात को पहली बार उठाया गया था। ये सब बहुत पॉपुलर क्वेश्चन, तो एक बार देख लेंगे तो आपको कई जगह हेल्प होगा पीजी एंट्रेंस टेस्ट में भी। अब ये कह रहा है कि एशियन के बारे में जो है, एशियन एशियन आपको पता है कि Association of South East Asian Nation, उसके बारे में इसमें से कौन सा सही नहीं है। तो ये थोड़ा डिफिकल्ट तो होता है, लेकिन आप चलिए हम लोग देखने की कोशिश करते हैं। India became full dialogue partner of ASEAN nineteen ninety one, ये लिखा है नाइनटीन नाइंटी वन, यही हमें बचाता है क्योंकि एक जगह अभी मैंने आपको डिस्कस किया था किसी दूसरे पेपर में नाइनटीन नाइंटी टू में इंडिया बना था डायलॉग पार्टनर, तो चूंकि ये गलत हो गया और ये मिल गया तो ये तीनों सही है, इस तीनों को पढ़ लीजिएगा।
Who among the following use the phrase the United Nation is sharing in the name of solidarity? मतलब साझा करना सॉलिडरिटी के नेम पे, ये किसने कहा था? और जब इस टाइप का आए कथन या सेइंग या कोट और आपको कुछ समझ में ना आए तो you go for Dag Hammarskjöld, जो कि सेकेंड जो है यू एन सेक्रेटरी जनरल थे नॉर्वे के। और इनकी इतनी सारी कोट हैं, इतना अच्छा अच्छा कोट है कि आपको मतलब कुछ समझ में ना आए तो शायद यही होगा, और इसमें भी यही है। Which one of the following is not a feature of shopkeeper diplomacy? Shopkeeper diplomacy क्या होता है कि भाई तेरे को ये पसंद नहीं आ रहा तो ये ले, ये नहीं आ रहा तो ये ले, मेरे पास में बहुत सारे सामान है, मतलब सॉफ्ट डिप्लोमेसी। तो इसमें से कौन सा नहीं है? नॉट, जो हार्ड होगा नहीं होगा। आ, तो ये वाला देखिए, it tries to safeguard national interest through war only. अब इतना आउटलैंडिश स्टेटमेंट है कि ये अपने आप में गलत हो गया, बाकी तो तीन सही हो गई, पढ़ लीजिएगा। पॉजिटिव पीस आप जोहान गाल्टुंग का याद कीजिए, मैं मेमोरी से बोल रहा हूं, जहां उन्होंने पॉजिटिव पीस और निगेटिव पीस की आ, बात की थी। तो पॉजिटिव पीस जो है वो ये होता है कि एक ऐसा माहौल स्ट्रक्चरली देना जिसमें कि पीस मेंटेन्ड है। जैसे अभी आप इंडिया में देख रहे हैं कि रिलीजियस जो है वो धर्म के नाम पे अब दंगे हो रहे हैं, तो ये एक स्ट्रक्चरल फीचर है। कास्ट के नाम पे दंगे होना ये भी स्ट्रक्चरल है। यदि आप समाज में आ, मतलब कि इस टाइप का एक स्ट्रक्चरल रिलेशनशिप ट्रांसफॉर्म करें जहां पे कि different caste, different region, different culture, different language के लोग साथ साथ ठीक से रह सके, मतलब बिना एक दूसरे के को घृणा किए हुए या लड़ाई किए हुए, तो वो पॉजिटिव पीस है। निगेटिव पीस तो ये होता है कि जैसे जैसे कभी दंगा हो गया मतलब दिल्ली में, तो बस उसको आपने शांत कर दिया, पुलिस से लोगों को गिरफ्तार कर दिया, ये निगेटिव पीस है। वो कोई पीस बहुत दिन चलता नहीं है। पॉजिटिव पीस होता है कि जब आप उस दंगे के कारण के अंदर जाके उसको खत्म करते हैं, रिलेशन को ट्रांसफॉर्म करते हैं, मान लीजिए हिंदू मुस्लिम के बीच में, या आप अपर कास्ट लोअर कास्ट, जो भी वायलेंस को जन्म देता है, तो वो पॉजिटिव पीस है। तो यहाँ पे इन सबको पढ़ेंगे तो ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ रिलेशनशिप बहुत अच्छा वर्डेड नहीं है, लेकिन ये उससे मिलता जुलता है, तो पॉजिटिव पीस ये है। अब आइए दिसंबर दो हज़ार चौदह पेपर थ्री, आइए इकसठ और बासठ इस स्लाइड में देखते हैं इस पेपर के, पेपर थ्री के, और दोनों ही थोड़े बाउंसर क्वेश्चन हैं। ये वैसे तो इसमें नेम बहुत फेमस हैं, हांस मॉर्गेंथाउ हैं जो कि क्लासिकल रियलिज्म के फादर हैं, रेनॉल्ड न्यूबर है जो क्रिश्चियन रियलिज्म के जनक माने जाते हैं, ई एच कार जो है क्लासिकल रियलिज्म आपने देखा ट्वेंटी ईयर क्राइसिस लिखा है, लेकिन इसके जो कथन है वो इतने पॉपुलर नहीं है। तो यहाँ पे आप बी, मैं सीधा आंसर बता रहा हूँ, आप पॉज करके इसको पढ़ लीजिए, याद भी कर लीजिए। उसी तरह से ये भी जो है कठिन हो सकता है क्योंकि ये सब इतने इंपॉर्टेंट इवेंट नहीं है, लेकिन आप ये जरूर जान सकते हैं कि साउथ सूडान से बाद में कोई भी कंट्री यू एन का मेंबर नहीं बना है दो हज़ार ग्यारह में, तो ये सबसे बाद में हुई होगी क्योंकि चर्चिल तो नाइनटीन फोर्टीज फिफ्टीज के हैं, अफ्रीकन यूनियन और साउथ ईस्ट एशियन, तो ये सब बहुत पहले हुआ होगा। तो फोर से जो अंत हुआ है तो यही दो है, तो आप इसमें गेस फिफ्टी फिफ्टी गेस मार सकते हैं और आंसर है सही बी।
Which one of the following statement regarding realism are true? मतलब रियलिज्म के बारे में इसमें से कौन सा कथन सही है? जब इसको आप पढ़ेंगे तो यहाँ आके अटक जाएंगे। All states do not possess power to inflict some harm on its neighbor. ये कहता है कि हर स्टेट जो है जरूरी नहीं है कोई एक ऐसा पावर होल्ड करे जो अपने नेबर को चोट पहुंचा सकता है। ऐसा कभी हो सकता है क्या? छोटा से छोटा चींटी टाइप का भी स्टेट यदि आपका नेबर है मालदीव, तो वो भी आपको बहुत चोट पहुंचा सकता है। इसलिए ये स्टेटमेंट गलत है रियलिज्म के हिसाब से। तो इसलिए one two three. Who defined non alignment as a policy of keeping out of alliances? तो नॉन अलाइनमेंट के बारे में कुछ अच्छी और ज्यादा बुरी बातें जो हैं वो जॉर्ज, अब इसके आगे मैं प्रोनाउंस भी नहीं करूंगा, मैं टंग ट्विस्ट नहीं करना चाहता, आप खुद पढ़ लीजिए। इन्होंने कई इस पे बयान दिए हैं, यही इसका सही आंसर भी है। North American Free Trade Agreement nine NAFTA, अब यहाँ पे इन्होंने अच्छा इन्फॉर्मेशन दिया कि नाइनटीन नाइंटी फोर में वो आ गया, आपको ये काम भी आएगा एक क्वेश्चन में। वो कौन कौन से तीन कंट्री को, अब तो नाफ्टा वैसे खत्म हो चुका है, आपको पता है यार, गाइड में मैंने दिया है, एक दूसरी जो एसोसिएशन है वो इसके बदले आ गई है। इसमें तीन ही कंट्री थे, U S A, Canada and Mexico, और यही तो तीनों नॉर्थ अमेरिका को डिफाइन करते हैं। Who among the following realist thinker identify three images of politics? ये मैंने अभी आपको जस्ट बताया कि थ्री लेवल ऑफ एनालिसिस को एक्सप्लेन करते समय थ्री इमेजेस ऑफ पॉलिटिक्स की परिकल्पना जो है केनेथ वॉल्ज ने किया था, डिफाइन करते हुए नियो रियलिज्म या स्ट्रक्चरल रियलिज्म को। अब यहाँ पे जो है ये इसमें से कौन सा सही है ये कह रहे हैं, तो एक ही इसमें इसमें चलिए, इसमें तो एक नहीं बहुत सारे ऑप्शंस हो सकते हैं, तो चलिए पढ़ते हैं। South South cooperation is an alternative to North South aid, ठीक है। It refers to cooperative mutually beneficial activity in the field of trade, service, technology, सही है। U N General Assembly declared nineteenth December the annual U N day for South South cooperation, पता नहीं शायद इस टाइप का स्टेटमेंट जनरली सही होता है क्योंकि ये आपको क्यों धोखा कोई दे। W T O came into existence for facilitating South South, बिल्कुल नहीं, डब्ल्यू टी ओ को साउथ साउथ से कोई मतलब नहीं था। तो वन टू थ्री जो है इसका सही जवाब है। ऑपरेशन इंड्यूरिंग फ्रीडम, आपको पता है ये तालिबान पे जो अटैक हुआ था नाइन इलेवन के बाद वो था, तो eviction of Taliban regime from Afghanistan, actually ऐसा कहना तो सही नहीं है, बेसिकली वो उसमें से अलकायदा को मतलब खत्म करना था, क्योंकि तालिबान रेजिम उसको समर्थन दे रहा था इसलिए बुश एडमिनिस्ट्रेशन ने उस पर अटैक किया था। Which one of the following country is not a member of BIMSTEC, ये बहुत आसान क्वेश्चन है जो नाइनटीन नाइंटी सेवन में स्टार्ट हुआ, सार्क का एक तरह से अल्टरनेटिव है और इसमें चाइना इसका मेंबर नहीं है। इसके मेंबर सात हैं, आपको याद होना चाहिए, पांच तो सार्क नेशन है और दो म्यांमार एंड थाईलैंड है। मैं मेमोरी से बोल रहा हूं, चेक कर लीजिएगा, आगे मैंने कहीं पे दिया भी है, कल भी मैंने बताया था डी यू ई टी के क्वेश्चन को डिस्कस करते हुए। What is not true about ASEAN, तो एशियन के बारे में यदि आप इसको पढ़ेंगे तो ये इसका ऑफिशियल आंसर दिया है it stands for strategic cooperation at regional level. इसको इन्होंने कहा है कि ये सही है, लेकिन मेरे अनुसार से was not committed to any political ideology में भी ठीक है, चलिए ठीक है, इसको मान लेते हैं। तो पॉलिटिकल आइडियोलॉजी तो ये अपनी रखते नहीं है ई यू के जैसा। Which one of the following is the report that triggered the process of U N reform? ये अच्छा क्वेश्चन है, इसका आंसर ही सीधा जान लीजिए। यू एन के रिफॉर्म के लिए बहुत सारे रिपोर्ट आए हैं, लेकिन उसमें जो है ये रिपोर्ट जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट था, जो अभी हम लोगों ने देखा बोट्रोस बोट्रोस गैली का an agenda for peace nineteen ninety two में, जिसके पे जिसपे आपको एक क्वेश्चन आपने देखा ना, preventive diplomacy, peace keeping, peace making and peace building like that. ये सब रिपोर्ट को भी जरूर देख लीजिए। कोफी अनान ने जो है in larger freedom, Kofi Annan की रिपोर्ट है, U N for a stronger organisation world wide, Amnesty International की रिपोर्ट। खैर, which one of the following reports cites the unjust global trade regime as primary cause in increasing global inequality? इसका ऑफिशियल आंसर मैं अभी मैं मेमोरी से मैं मेमोरी से दे रहा हूं, तो आप इसको एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा। मुझे लगता है इसका ऑफिशियल आंसर है डेवलपमेंट असिस्टेंस कमेटी रिपोर्ट दो हज़ार तीन, लेकिन मैं फिर से एक बार बोल रहा हूं, इसको चेक कर लीजिएगा। ये स्टेटमेंट बहुत लंबा लंबा स्टेटमेंट है, लेकिन चलिए ठीक है, इसको हम लोग पढ़ते हैं। While all politics is necessarily pursuit of power, ideologies render involvement in that context for power psychologically and morally acceptable to the actors and their audience. तो चलिए ठीक लगता है। Ideal for peace and international law eminently ideology edge over. अब यहाँ पे आप आके अटक जाएंगे। Ideology has always an edge over national interest, ये ऐसा क्रूड स्टेटमेंट है और इतना आउटलैंडिशली रॉन्ग है कि इसको आप काट देंगे। तो इसको यदि आप काटेंगे तो ये तीनों जो है तीन आपको सही मिलेगा और यही इसका सही आंसर है। अब यहाँ पे चलिए हम लोग, ये बहुत आसान इसलिए है कि इतने फेमस फेमस बुक हैं ये। अभी जस्ट हमने डी यू ई टी में भी हम लोगों ने देखा था, स्टिग्लिट्ज़ की बुक जो नोबेल प्राइज विनर हैं उन्होंने दिया है ग्लोबलाइजेशन एंड it's discontent. तो डी का टू, डी का टू, इससे फिफ्टी फिफ्टी गेम आप खेल लेते हैं। और डेविड हेल ने दिया है दिस सी का वन। बाकी को भी आप मैच कर लीजिएगा, very important. Which one of the following is not an I G O, intergovernmental organization? तो आपको पता है एमनेस्टी इंटरनेशनल थोड़ी है, वो तो एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है। बाकी U N, Arab League, African Union. I G O वो होता है जिसके मेंबर नेशन स्टेट होते हैं। अब हम लोग आ गए हैं जून दो हज़ार पंद्रह पेपर टू में।
Who among the following regards international politics as an autonomous discipline? अब इसमें से एक को छोड़ करके बाकी सब हैं, क्योंकि तीन है इसमें। तो यहाँ आप गेस कर सकते हैं कि मार्टिन वाइट, जो कि इंग्लिश स्कूल के, जिसको इंटरनेशनल सोसाइटी स्कूल भी बोलते हैं, तो वो ऑटोनोमस नहीं मानते हैं, क्योंकि इंग्लिश स्कूल जो मानता है कि ये एक तरह का सोशियोलॉजी और साइकोलॉजी और इंटरनेशनल लॉ, इन सब से मिक्स है International Relation जो है, कोई ऑटोनोमस डिसिप्लिन नहीं है। तो इसको यदि हटा दें आप तो ए बी डी बचता है, वही सही है। मार्टिन वाइट, हैडली बुल, ये सब सबको याद रखिए, ये सब इंग्लिश स्कूल के प्रोपोनेंट हैं। बयालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, which of the following pairs correctly match. तो control of the arms race, अब यहाँ पे देखिए इसमें चूंकि मैंने आंसर ही दे दिया है, डिफिकल्ट है, ए है ए बी सी, इसका मतलब कि डी जो है वो गलत है। आप चेक कर लीजिएगा कि विनिंग विदाउट वॉर किसने लिखा है, शायद एटमाई इटजॉइन लिखा है, आप पढ़ लीजिएगा और इसको नेट पे जाकर के, और इन तीनों को याद भी कर लीजिए कि उन्होंने लिखा। ऑफकोर्स बहुत ही पॉपुलर बुक नहीं, लेकिन कहीं आपको काम आ जाए किसी कंपटीशन में। Who among the following is not related to bargaining theory? Bargaining theory मतलब क्या होता है कि जो वॉर है एक तरह का बार्गेनिंग है, जैसे अभी रसिया यूक्रेन के बीच में चल रहा है, हर वॉर जो है एक बार्गेन होता है, उसके लिए ही लोग करते हैं कुछ पाने के लिए। तो इसमें से आप केवल केनिथ वॉल्ज को निकाल सकते हैं कॉमन सेंस से, क्योंकि वो नियो रियलिज्म के जनक हैं, तो उनका बार्गेनिंग थ्योरी से तो नाता होना बहुत कम पॉसिबल है, और वही सही भी है। बाकी तीनों को रट लीजिए कि ये सब बार्गेनिंग थ्योरी से रिलेटेड है, Nash, Schelling, Fisher. Which one of the following was not feature of old diplomacy? Old diplomacy वो था जो फ्रेंच रिवॉल्यूशन के पहले माना जाता है, जो सेक्रेट था, ट्रांसपेरेंट नहीं था और बहुत एलिटिस्ट था, मतलब एरिस्टोक्रेटिक था। तो ट्रांसपेरेंसी तो कभी आएगी नहीं। अभी अभी आया है कि डिप्लोमेसी जो है वो कॉन्फिडेंस बिल्ड करना चाहिए दो नेशन के बीच में, तो ओपन होना चाहिए, शेयर करना चाहिए इंफॉर्मेशन। उस समय ट्रांसपेरेंसी नहीं थी, सेक्रेसी थी। Which one of the following article of the Charter of United Nation Organization are related to regional organization? Chapter nine जो है, perhaps memory से बोल रहा हूँ, वो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन से related like ASEAN, E U and all, और इसमें जो सही ऑप्शन है वो ए है। तो जस्ट आप तो ए ऑप्शन जो है बी सी डी, इसका मतलब बावन, तिरपन, चौवन जो आर्टिकल हैं वो रिलेटेड हैं रीजनल ऑर्गेनाइजेशन से। Which of the following country is not a member of ASEAN? आसान है, आपको पता है नॉर्थ कोरिया क्यों होगा मेंबर, तो आइसोलेशन में पड़ा हुआ है, बाकी सब हैं, इसके दस मेंबर हैं। और आगे क्वेश्चन भी है कि कौन बाद में बना कौन बना, तो आगे देखेंगे हम लोग। आपको पता होना चाहिए कि पांच ओरिजिनल मेंबर कौन है और बाद में कौन बने। Originally what was the total strength of Security Council of United Nation? बहुत ही घिसा पिटा और बहुत रिपीटेड क्वेश्चन है। पहले ग्यारह होता था, बाद में उसको बढ़ा करके पंद्रह कर दिया गया।
रिसेंटली उसमें से पांच मेंबर जो पी फाइव है वो परमानेंट है। Recently France has agreed to set up atomic power plant in India at, अब ये तो उस समय में दो हज़ार पंद्रह या चौदह में न्यूज में होगी, वो जैतापुर में फ्रांस के सहयोग से बनी है। जो ये कुंदन कुलम जिसपे कि बहुत हंगामा हुआ है वो रसिया के सहयोग से बनी है। और तारापुर जो है वो सबसे पुरानी न्यूक्लियर प्लांट है इंडिया की, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में कमीशन हुआ था, उसमें भी यूरेनियम जो है रसिया ही सप्लाई करता है। इससे ये भी बात आपको समझ में आनी चाहिए कि क्यों इंडिया अभी रसिया के एकदम अगेंस्ट नहीं जा रहा है यूक्रेन के वॉर में, क्योंकि रसिया जिस तरह से इंडिया को सपोर्ट करता है आर्म्स में, न्यूक्लियर मटेरियल में, वो कोई कंट्री वर्ल्ड में नहीं करता, तो उसके एवज में कुछ तो देना पड़ता है। इसलिए इंडिया का थोड़ा अलग टाइप का रुख है, जिससे कि वेस्टर्न नेशन इंक्लूडिंग यू एस ए थोड़ा सा परेशान भी है। अब यहाँ पे जो है मैंने जस्ट they दिया है क्योंकि ये बहुत ही डिफिकल्ट है कि आप याद रखें कि नाम की इतनी सारी मीटिंग हुई है, फर्स्ट कहाँ हुआ, सेकंड कहाँ हुआ, तो बस आप जानते हैं तो जानते हैं, आप देख लीजिए। लेकिन इसमें से जो आप देखें तो अल्जेरिस जो है वो टू टू जो है वो सी, मतलब कि फोर्थ समिट जो हुआ अल्जेरिस में, यहाँ पे ही नियो की डिमांड पहली बार रखी गई थी। ये अभी क्वेश्चन भी पूछा है, ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। पहला ऑफ कोर्स जो समिट था वो बेलग्रेड में हुआ था नाइनटीन सिक्सटी वन में, इसलिए सेकेंड कॉन्फ्रेंस जो है वो इंपॉर्टेंट है। सेकेंड uh, कॉन्फ्रेंस जो है वो इसके अनुसार से कैरो में हुआ है, तो वो भी इंपॉर्टेंट है। अब हम लोग आ गए हैं जून दो हज़ार पंद्रह पेपर थ्री में। Who among the following is associated with the concept of realistic liberalism? मतलब लिबरलिज्म जो रियलिस्टिक है, तो ये मैं मेमोरी से बोल रहा हूं कि, कि कुछ दिन पहले मैंने इसका आंसर देखा था, ये जॉन हर्ट्ज है, तो मैं क्वेश्चन मार्क लगा रहा हूं। इसके बारे में और पढ़ लीजिएगा कि क्यों ये रियलिस्टिक लिबरलिज्म के जनक कहलाते हैं या प्रोपोनेंट कहलाते हैं। बैकरेट एंड बैराज जो है मैंने आपको पढ़ाया है कि इन्होंने पावर का सेकेंड डायमेंशन दिया था, लेकिन इन्होंने three classes of international relation भी बताया था। ये थ्री क्लासेस क्या हैं, तो इसमें से जो है बी इसका आंसर है, मतलब कि ए सी डी, तो केवल फोर्स रिलेशनशिप आप छोड़ दीजिए, influence relationship, legitimate and power relationship जो है वो सही है। इसके बारे में और आपको पढ़ लेना चाहिए, मैं क्वेश्चन मार्क कर रहा हूँ। Which one of the following books was written by E H Carr? अब ये तो बहुत लड्डू क्वेश्चन है, मतलब अचानक से लेवल डाउन हो जाता है ट्वेंटी, और ये आपको बचाता है। देखिए डियर स्टूडेंट, यहाँ पे आप ध्यान दीजिए कि आपको बहुत सारे बाउंसर क्वेश्चन मिल रहे हैं, आप देख रहे हैं, आप परेशान होंगे, लेकिन ऑल ऑफ ए सडन ऐसा भी क्वेश्चन मिलेगा। और यदि आप टोटल जोड़ेंगे, मैंने इसमें जोड़ा नहीं है, तो ऑलवेज आपको करीब पचपन से साठ परसेंट जो है वो ऐसे क्वेश्चन होंगे जो यदि आपने ठीक से प्रिपेयर किया है तो आप उसको हिट कर देंगे।
और आपको कंप्लीट करने के लिए कितना परसेंट चाहिए होता है, सेवेंटी परसेंट मैक्सिमम। और सेवेंटी दस परसेंट जो आपको है ना वो गेस वर्क से मिलता है, उसके लिए आप प्रिपेयर नहीं कर सकते हैं। वहीं पे आपका जो है माइंड गेम पता लगता है कितना आप में रेजिलियंस है। तो आप तैयारी फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट करके जाइए हिट करने का, और दस परसेंट जो है वहीं पे नंबर को गेन कीजिए अपनी बुद्धि से। और इस तरह से UGC-NET को यदि आप देंगे तो हंसते खेलते क्रैक करेंगे। यदि आप अस्सी परसेंट क्रैक करने की तैयारी करेंगे तो आपको दो साल तैयारी करनी पड़ेगी, because question उठपटांग पूछते हैं ये छांटने के लिए। अब ये क्वेश्चन जो है ये इनवैलिड हो गया क्योंकि फ्रांस फैनन लिखना चाहते थे, पता नहीं क्या लिखना चाहते थे, जबकि जो थर्ड वर्ल्ड कॉइन इन्होंने किया भी नहीं है। किया जो है वो फ्रेंच डेमोग्राफर अल्फ्रेड सर्वी ने किया था थर्ड वर्ल्ड नाइनटीन फिफ्टी टू में एक आर्टिकल में, तो इसलिए ये क्वेश्चन ही गलत हो गया। अब ये जो है इतना पॉपुलर नहीं है ये सारे जो ऑथर हैं और बुक, इसलिए मैंने सीधा दे दिया है। इसमें इसमें से है कि not correctly match, तो डी जो है वो करेक्टली मैच नहीं है, बाकी तीन को आप रट लीजिए पॉज करके, आपको फायदा होगा। Who condemn non alignment as a selfish policy, अभी हम लोगों ने देखा कि ये, अब इसका हम प्रोनाउंस नहीं कर रहे हैं, इन्होंने कई बातें ऐसी कही नॉन अलाइनमेंट बारे में जो कि बहुत अच्छी नहीं है। यहाँ भी आंसर यही है, आपको दो बार चूंकि मिल गया है तो इन, इनको याद कर लीजिए। मैं क्वेश्चन मार्क दे रहा हूँ, नेट पे जाकर इनके बारे में थोड़ा पढ़ भी लीजिए। Who among the following are supporter of realistic approach to international politics, इसमें से कौन जो है, अब इसमें से आपको तीन है तो इसका मतलब एक ही निकालना है जो कि रियलिस्टिक नहीं है, लिबरलिज्म या अदर का होगा। और यहाँ ए आंसर है, इसका मतलब कि जो ए है वो नहीं है, तो कोलम्बस एंड वोल्फ जो है ये रियलिज्म के समर्थक नहीं है, बाकी जो है तीनों हैं, तो इसको ठीक से देख लीजिए। ई एच कार तो आपको पता है, लेकिन बाकी दो शायद पता नहीं होगा। Who among the following had declared that arms race in itself is experience of terror? तो ये कहने वाले इंग्लिश स्कूल के हेडली बुल थे। बस आप जान लीजिए, जानते हैं तो जानते हैं। Very difficult type of question. Again sixty nine भी डिफिकल्ट क्वेश्चन है कि इसमें से which of the following countries was a part of recently concluded P five plus one nuclear argument. Argument नहीं लिखना चाहिए, न्यूक्लियर एग्रीमेंट लिखना चाहिए था। ये एग्रीमेंट हुई थी। तो पी फाइव मतलब होता है परमानेंट मेंबर पांच, आपको पता है कौन कौन है, China, France, Russia, United Kingdom, United State, और वन जो है ईरान था। उन लोगों के बीच में दो हज़ार छह में जो है एक डिप्लोमेटिक एफर्ट हुआ था न्यूक्लियर डिसआर्ममेंट को लेकर के। तो ये जो है वॉज ए पार्ट, तो इसमें पार्ट जो है वो जर, इसमें जर्मनी जो है वो एक पार्ट प्ले किया था। आ, तो जर्मनी और फिर ईरान के साथ इन्होंने जो है डील किया था। तो पी फाइव प्लस वन मतलब कि जो पांच है और plus one Germany.
Which of the following is, ये क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट है लेकिन इंटरेस्टिंग, इसके बारे में और थोड़ा पढ़ लीजिएगा। पी फाइव प्लस वन मैंने यहाँ पे काफी कुछ दिया है। Which of the following is not a form of national power, तो आपको पता है कि मिलिट्री पावर है, साइकोलॉजिकल पावर होती है, इकोनॉमिक पावर होती है, सोशल पावर भी आप कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन नहीं है तो ठीक है, ये नहीं है। साइकोलॉजिकल पावर तब होती है जब आपके मतलब एक आपका जैसे यू एस का साइकोलॉजिकल पावर भी है, वो, वो कुछ बयान देता है तो उससे कंट्री में फर्क पड़ता है, क्योंकि वो it is backed by military and economic power. Which of the following country is not a member of SAARC? इससे आसान क्या हो सकता है, म्यांमार सार्क का मेंबर नहीं है। Which of the following scholars of international politics did not subscribe to the view that no social science can survive without idealistic aspect? अब ये डिफिकल्ट क्वेश्चन है, इसमें अभी कहता है कि कौन सा नहीं, इसका मतलब कि इनको छोड़ दीजिए तो बाकी तीन हैं, तो ठीक है, जबकि तीनों जो हैं मतलब इसमें ई एच कार और रेनॉल्ड नेबर तो रियलिज्म के प्रोपोनेंट है, तो वो भी आइडियलिज्म को मानते हैं, इवन रियलिज्म में भी idealism. Which of the following is also called total disarmament? अब ये इंग्लिश का क्वेश्चन है, टोटल डिसआर्मामेंट का मायने है कंप्रीहेंसिव डिसआर्मामेंट। इन चारों में सबसे अच्छा वर्ड जो इससे मैच करता है वो यही है। English question. Who stated that international politics include analysis of political relation and problems of peace among nation? तो ये मॉर्गनथाउ ने कहा, इतना फेमस थिंकर ने, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिए। Which member state of ASEAN had joined this regional organization nineteen ninety-nine? अब इसका सही आंसर तो कंबोडिया है, लेकिन इसके थ्रू जो है ना पूरा ही जान लीजिए कि पांच इसके ओरिजिनल मेंबर थे, Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, जो कि बैंकॉक डिक्लेरेशन नाइनटीन सिक्सटी सेवन में हुई थी, उसके मेंबर बने। फिर ब्रुनई जो है नाइनटीन एटी फोर मेंबर बना, फिर वियतनाम नाइनटीन एटी फाइव में, लाओ और म्यांमार नाइनटीन नाइंटी सेवन, और सबसे लास्ट में कंबोडिया। इसको याद कर लीजिए क्योंकि ये पूछा जा रहा है। अब आइए दिसंबर दो हज़ार पंद्रह paper two. Economic diplomacy is also termed as, ये अगेन एक क्वेश्चन इंग्लिश का क्वेश्चन है। इस इन सब में देखेंगे तो डेवलपमेंट डिप्लोमेसी छोड़ के कुछ इससे ज्यादा मिलता जुलता नहीं, इसलिए यही सही है। ये सब Political Science का क्वेश्चन नहीं है। Which of the following is not a characteristic feature of non alignment? अब इस इन्होंने आंसर दिया है कि non alignment asserts that international peace is an alienable prerequisite for attaining national aspirations and for the exercise of sovereign independence. अब मुझे नहीं लगता कि ये आंसर सही है, लेकिन मैं आप पे छोड़ दे रहा हूं, बाकी तीन आप पढ़ लीजिए, पढ़ लीजिए। और मुझे लगता था कि इसका सही आंसर सी होना चाहिए, क्योंकि आप इस लाइन को पढ़िए, non alignment rest on the presumption that national security is linked with national strength of individual nation. यदि ऐसा कहना है तो फिर कोई अलायंस बनाने की जरूरत क्या है, मतलब नॉन अलाइनमेंट कंट्री का क्या मतलब है, यदि सब अपने अपने इंडिविजुअल ही अपने स्ट्रेंथ पे रहेंगे। परहैप्स मैं कंफ्यूज हूं, आप इसको पढ़ लीजिए। इसका ऑफिशियल आंसर डी है, मैंने आपको बता दिया।
Which of the following is not a technique to exercise national power? तो इसमें से यदि आप देखेंगे तो डिप्लोमेसी है, इकोनॉमिक स्टेटक्राफ्ट है, यूज, लेकिन वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करना थोड़ी नेशनल पावर को एक्सरसाइज करते हैं, that is not, ये तो रियलिस्ट कॉन्सेप्शन है नेशनल पावर को एक्सरसाइज करना। अब यहाँ पे इसको चलिए मैच करने की कोशिश करते हैं। और ये देखिए, ये मैंने कैसे क्रैक किया, मुझे इसके बारे में बहुत ज़्यादा नॉलेज बाकी तीन के बारे में था, लेकिन मुझे ये पता था कि मार्टिन व्हाइट ने जो है थ्री ट्रेडिशन को मिक्स किया। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपने आप में। जो इंग्लिश स्कूल के हैं उन्होंने रैशनलिज्म ह्यूगो ग्रोटियस का, रियलिज्म हॉब्स का और रिवोल्यूशनिज्म कांत का लेकर के एक सिंथेटिक I R theory बनाया। तो ये चूंकि मुझे पता था, तो देखिए international relation theory the three tradition, तो इसको हम ए को फोर से मैच कर देंगे और हमारा ये क्वेश्चन क्रैक हो जाता है। तो एक भी इंफॉर्मेशन आपको कैसे क्वेश्चन को क्रैक करता है आप देखिए, बाकी रोक करके देख लीजिएगा इन ऑब्सक्योर मैचिंग को और याद कर लीजिए। Which one of the following can be regarded as the currency of power? मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि International Relation में आपके पावर के लिए जो पैसा है वो क्या है। तो कोई भी बोलेगा न्यूक्लियर वेपन, यदि आपके पास जितना न्यूक्लियर, अभी रसिया के पास में सबसे ज्यादा न्यूक्लियर वेपन, इवन यू एस ए से भी ज्यादा लोग कहते हैं, तो समझिए उनके पास पावर है, जबकि वो एक गरीब कंट्री है। Which of the following statement are correct? अब ये बहुत ही ऑब्सक्योर क्वेश्चन है क्योंकि इसमें इसका जो सही जवाब है कि बी सही नहीं है। ये दो हज़ार दो में बना था स्विट्जरलैंड। ये भी अजीब बात है कि स्विट्जरलैंड इतने दिन बाद यू एन का मेंबर बना, आ, लेकिन दो हज़ार तीन है। अब इतना डिफिकल्ट है तो बी को यदि आप निकाल दें तो ए सी डी है, लेकिन इस तरह के इंफॉर्मेशन को याद रखना बहुत मुश्किल है, आप पढ़ लीजिए इसको। बाकी चूंकि तीन स्टेटमेंट सही है तो आपको कुछ नॉलेज मिल जाएगा यू एन के बारे में। Who was of the opinion that the end of the Cold War represented the victory of ideal state and liberal capitalism? तो मैंने आपको ऐसा बताया कल भी कि फ्रांसिस फुकुयामा का जो बुक है End of History and Last Standing Man, उसके बगैर जो है लास्ट मैन, उसके बगैर मेरी कोई भी वीडियो पूरी होती नहीं है। तो यहाँ भी वही हुआ, ये फिर से आ गया फ्रांसिस फुकुयामा का एंड ऑफ हिस्ट्री। और आज ही किसी मेरे स्टूडेंट ने कहा कि सर एंड ऑफ हिस्ट्री और एंड ऑफ आइडियोलॉजी थीसिस क्या एक है? मेरे अनुसार से दोनों एक है। एंड ऑफ हिस्ट्री मतलब क्या होती है? कोई हिस्ट्री का अंत नहीं होता है। जो आइडियोलॉजिकल डेवलपमेंट, जो हिस्टोरिकल डेवलपमेंट ऑफ आइडियोलॉजी जो है कि एक ह्यूमन अरेंजमेंट कैसे रहना चाहिए, क्या वो फासिज्म सही है, सोशलिज्म सही है, कम्युनिज्म सही है, सोशल डेमोक्रेसी सही है, लिबरलिज्म सही है, फ्री मार्केट इकोनॉमी, वो उसका जो पीनाकल पहुंच जाता है जहां कि ऑथर ये कहता है कि इसके ऊपर अब कुछ नहीं, वही एंड ऑफ हिस्ट्री है या एंड ऑफ आइडियोलॉजी है। तो ये फ्रांसिस फुकुयामा है। फ्रांसिस फुकुयामा को अभी भी यूट्यूब पे आप जाके सुन सकते हैं, आजकल भी वो भाषण देते हैं। ये क्वेश्चन इनवैलिड क्वेश्चन है क्योंकि ये सही मैच नहीं है, कोई भी सही मैच नहीं कर पाएंगे क्योंकि जर्मनी ने पोलैंड को इन्वेड किया था सितंबर एक सितंबर नाइनटीन थर्टी नाइन को, और ये मैच आपको मिलेगा ही नहीं इसमें, तो ये इनवैलिड है, आप चेक कर लीजिएगा। बाकी वैसे ठीक है, इसमें बहुत अच्छा क्वेश्चन बन सकता था, लेकिन आगे इसको देख लीजिएगा, मतलब इसमें कुछ कुछ इंफॉर्मेशन इसे निकाल लीजिएगा। उनचास नंबर क्वेश्चन देखिए, the following statement are correct, तो इसमें से कौन सा करेक्ट नहीं है, तो ये इसको निकाल दीजिए आप, बाकी ये तीनों को पढ़ लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है और ये सही है, बी सी डी। अब ये कह रहा है कि कौन सा आर्टिकल जो है आ, ये बात कर रहा है, all the members of the U N undertake to make available, मतलब हिंदी में मैं बोल रहा हूं कि सभी जो मेंबर हैं यूनाइटेड नेशन के वो अपना पूरी जो आ, सहयोग है, यदि वो सेना मांगे, असिस्टेंस, फैसिलिटी, ये सिक्योरिटी काउंसिल को देगा वर्ल्ड में पीस एस्टेब्लिश करने के लिए, पीस एंड सिक्योरिटी। तो ये चैप्टर सेवन है, आपको पता है चैप्टर सेवन जो है वो फोर्सफुल मेथड से पीस को एस्टेब्लिश करना, यदि पीसफुल नहीं हो पाए तो उसमें जो आर्टिकल तैंतालीस है उसमें लिखा है। तो इस ये फिर ये आपको एक इंडिकेट कर रहा है कि जितने उसके चैप्टर हैं यूनाइटेड नेशन आर्टिकल चार्टर के और उसके जो आर्टिकल हैं उसको जरूर देख लीजिए किस आर्टिकल में क्या है और किस चैप्टर में क्या है, ये पूछा जा रहा है। खास करके चैप्टर सिक्स जो कि पीसफुल मीन से पीस स्टैब्लिश करना, और चैप्टर सेवन जो कि बाय फोर्स यदि संभव नहीं है पीसफुल मीन से पीस स्टैब्लिश करना। इसके अलावा चैप्टर नाइन जो है वो रीजनल अरेंजमेंट पे है, वो भी देख लीजिए। अब हम लोग आ गए हैं दिसंबर दो हज़ार पंद्रह paper three. Which of the following terms of international relation was coined by Nicholas Onuf in his book? मतलब ये कह रहे हैं निकोलस ओनफ ने एक बुक लिखा था वर्ल्ड ऑफ our making, उसमें कौन सा जो थॉट था या कौन सा जो आइडियोलॉजी को उन्होंने प्रतिपादित किया था, तो ये कंस्ट्रक्टिविज्म था, सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म। इसी के जो है अलेक्जेंडर वेंट भी हैं जो कि यहाँ पे आपको आ गए हैं इस क्वेश्चन में। अलेक्जेंडर वेंट ने लिखा social theory of international politics. इससे आप समझ सकते हैं कि सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म तो के ही ये है ही वेंट, और इससे आपका आंसर भी ये क्रैक हो जाता है डी के टू से, और आपका लीजिए ये क्रैक हो गया। बाकी को आप मैच कर लीजिएगा। बैरी बुजॉन जो है कोपेनहेगन स्कूल के हैं, जो अल्टरनेट फॉर्म ऑफ सिक्योरिटी को देखता है, सिक्योरिटी ह्यूमन सिक्योरिटी के टर्म्स में, और केनेथ वॉल्स भी यहाँ पे हैं जो कि मैन स्टेट एंड वॉर, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट ये है, इसलिए इसको पूरा ही याद कर लीजिए। Which of the following is not correct regarding W T O? अब इसको जब आप पढ़ेंगे तो आप यहाँ पे आ जाएगा, आ, ये आ जाएगा it supplies technical assistant training for developing, ये सब कोई ट्रेनिंग नहीं देते नहीं है, तो सिक्सटी थ्री का डी है, बाकी सब ये करती है। Which country is example of latent nuclear capacity, ये कहता है जापान। मेरा कहना है क्यों नहीं North Korea. Latent nuclear capacity state उसको बोलते हैं जो कि लगता है कि वो उसने कैपेबिलिटी डेवलप कर ली है न्यूक्लियर वेपन बनाने की, केवल उसने डिक्लेयर नहीं किया है, लेकिन उसके पास में पूरी वेयर विथल है, ताकत है न्यूक्लियर स्टेट बन जाने की। इसके अनुसार से जो है जापान है, मुझे लगता है कि कंफ्यूजिंग है क्योंकि नॉर्थ कोरिया भी हो सकता है, बट एनीवेज मैं इस पे आपके लिए छोड़ जाता हूँ।
अब यहाँ पे बहुत लंबा लंबा सेंटेंस है, इसको मैच करना, लेकिन बहुत मुश्किल नहीं है क्योंकि ये बहुत चीजें इसने लिख दिया, जैसे कि काउंटर वैल्यू स्ट्रेटजी। अब ये एक ही जगह जो है ये है टाइप ऑफ न्यूक्लियर स्ट्रेटजी, मतलब ये सब न्यूक्लियर स्ट्रेटजी का टाइप है जो कि दूसरे स्टेट के वैल्यूएबल जो एसेट्स हैं उसको टारगेट करता है। तो डी का वन से आप मैच करेंगे तो आपका ये क्रैक हो जाता है, बाकी को आप मैच कर लीजिएगा। बहुत लंबा लंबा है लेकिन बहुत सब आसान है, मतलब केवल लैंग्वेज से आप पकड़ सकते हैं इसको। Who is given credit to coin the term soft power? Soft power आपको पता है जोसेफ ने, इन्होंने बुक भी लिखा है सॉफ्ट पावर। और इनका सॉफ्ट पावर क्या करने से एग्जाम्पल देखिए, इंडिया के सॉफ्ट पावर क्या है, जैसे योगा है, हमारा एंशिएंट सिविलाइजेशन है, हमारी फिलोसफी है, हमारी बॉलीवुड इंडस्ट्री है, आ, हमारे पोएट हैं, हमारा थिंकर्स हैं। तो ये सब चीजें जो है इस तरह से सॉफ्ट पावर भी आपको वर्ल्ड इंटरनेशनल रिलेशन में जगह दिलाती है। मार्शल प्लान का ऑफिशियल नेम नेम क्या था, ये तो कितनी बार कल भी हमने देखा, यूरोपियन रिकवरी प्रोग्राम क्या था आपको पता है, यदि आप यूजीसी की तैयारी नेट की कर रहे हैं तो आपको पता है। Holsti, which according to Holsti, which one of the following is not a feature of contemporary state system? तो आसान होना चाहिए इसमें से। आ, यहाँ देखिए, इसको छोड़ दीजिए क्योंकि ये बहुत स्पेसिफिक बात कहता है, इसके अलावा तीनों जो है सही दिखते हैं, इसलिए ये इसको आप ऑड वन आउट कर सकते हैं क्योंकि ये न्यूक्लियर कैपेबिलिटी और डिस्ट्रक्शन की बात करता है, बाकी सब जो स्टेट सिस्टम के फीचर है। The principal purpose of India's foreign policy vis-a-vis U N is to pursue three, मतलब तीन जो है क्लोजली रिलेटेड जो गोल है वो इंडिया अचीव करना चाहता है यू एन के साथ रिलेशन से, उसमें से कौन सा गोल इसमें से नहीं है। तो यदि आप इसको पढ़ेंगे तो ये देखिए जरा सा कैसा स्टेटमेंट है, ये आपको कितना हेल्प करता है। इस टाइप के स्टेटमेंट के लिए आपको thanks देना चाहिए सेटर को, क्योंकि वो ऐसा स्टेटमेंट देके आपका रास्ता आसान कर देता है। To help U N to develop its own financial resource. India को क्या मतलब कि फाइनेंशियल रिसोर्स यू एन अपने डेवलप करे, ये तीनों बातें सही है, इंडिया का गोल है ये, और क्यों इंपॉर्टेंट है इसलिए इसको पढ़ लीजिए। Which of the following is not included in the doctrine of Panchsheel, ये सब बहुत आसान है। अब यहाँ देखिए लिखा हुआ है न्यूक्लियर वेपन, न्यूक्लियर वेपन की कोई बात ही नहीं थी उस समय में, बाकी तीनों ठीक है, पांचों प्रिंसिपल जो है पढ़ लीजिए। अब ये तो इतना ऑब्सक्योर है ये, देखिए नाफ्टा जो है वो नॉर्थ अमेरिका आपने अभी देखा तो वो डी का फोर से आप मैच कर लेते हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि आपको ट्वेंटी ट्वेंटी फिफ्टी फिफ्टी ही खेल पाते हैं, तो आपको एक और जानना होगा। अब इन सबको मैंने दे दिया है, आप जरा देख लीजिए, इसका सही आंसर ए है। और ये जो तीनों छुपे हुए जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके बारे में मैंने थोड़ा सा दिया है, आप नेट पे जाके पूरा पढ़ लीजिए और जरूर पढ़ लीजिए, क्योंकि ये एक बार पूछा तो हो सकता है कि कहीं कहीं और भी ये डिफिकल्ट बनाने के लिए ये सब ऑर्गेनाइजेशन आ जाए, क्योंकि ये मैंने अपने I R guide में भी नहीं दिया है इन तीनों ऑर्गेनाइजेशन को।
The roots of newly emerging forces of globalization have been traced in specific economic and political development late. Which of the following are not included in this category? अब ये कहता है बेसिकली ये क्वेश्चन क्या कर रहा है, मैं हिंदी में बता रहा हूँ कि ग्लोबलाइजेशन जो उभर के आई है उसमें से इन सब में कौन सा फैक्टर नहीं है ग्लोबलाइजेशन को लाने में। तो इसमें आप देखेंगे testing of nuclear device by India and Pakistan, इसका क्या ग्लोबलाइजेशन से नाता है। अगेन हेल्प हेल्प किया है क्वेश्चन सेटर ने, ऐसा एक बकवास लाइन दे करके कह लीजिए। बाकी तीनों जो है end of cold war and dismantling U S S R, collapse of Berlin Wall, ये सब ग्लोबलाइजेशन को लाने में फैक्टर थे। Who among the following is associated with democratic peace theory? Laddu type का क्वेश्चन है ये सब। माइकल डोयल ने जो है डेमोक्रेटिक पीस थ्योरी लिखा, वो जो बेसिस जो था वो एटीन सेंचुरी में इमैनुअल कांत ने परपेचुअल पीस नाम की थेसिस या बुक लिखी थी, उसी के बेसिस पे democratic peace theory Michael Doyle ने लिखा, जो लिबरलिज्म के प्रोपोनेंट थे। इसके अलावा जो फोर्टीन पॉइंट प्रिंसिपल जो चर्चिल ने दिया, सॉरी वुड्रो विल्सन ने दिया था, वो भी जो है परपेचुअल पीस पे ही आधारित थी इमैनुअल कांत के। और ये सब सब पूछा जाता है किस पे आधारित था। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, in which country did Saudi Arabia militarily intervene in March two thousand fifteen? ये तो उस समय का बहुत बड़ी घटना थी इसलिए पता होगा, अभी तो जरूरत है नहीं। लेकिन यमन में जो है सऊदी अरेबिया ने करीब सात आठ अरेबियन कंट्री के साथ अलायंस बनाया और उन्होंने उसने यमन पे उसने ये किया था, इन्वेजन किया था। Which of the following are organs of Organization of American, जो ओ ए एस है जिसके बारे में मैंने लिखा भी है अपने आयर गाइड में, लेकिन इतने अंदर तो मैं भी नहीं गया हूं कि इसके कौन कौन से जो है ऑर्गन्स है। ये सब क्वेश्चन तो केवल इसलिए पूछते हैं कि आप इसका जवाब ना दे पाए तो उनको आसानी होगी फिल्टर आउट करने में। तो इसका आंसर है D A C D, B को छोड़ दीजिए, इंटर अमेरिकन कॉन्फ्रेंस। वैसे आप कॉमन सेंस से भी कह सकते हैं कि इंटर अमेरिकन कॉन्फ्रेंस तो होगा नहीं, सेक्रेटरिएट होगी, दिस होगी, काउंसिल होगा एंड ऑल, आप इसको गेस कर सकते हैं। चलिए अब हम लोग पहुंच गए हैं लास्ट साइकिल जो मैं इस पेपर में डिस्कस कर रहा हूं, जुलाई दो हज़ार सोलह पेपर टू। इकतालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, who among the following, Hindi में बताते हैं इसमें से किसने जो है ये कहा कि स्टेट जो है वो पीछे हट रहा है क्योंकि ग्लोबलाइजेशन का एक बहाव आ रहा है, तो स्टेट पीछे मार्केट आगे आ रहा है। ये इस नाम की जो बुक है रिट्रीट ऑफ the state, ये सुजान स्ट्रेंज ने लिखा है। उस बुक को कई जगह मैंने दिया है, आयर गाइड में भी दिया है, तो आपको ये इजी क्वेश्चन है। बयालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, इसमें से किसने कहा है कि realism is likely to remain the single most useful, मतलब रियलिज्म जो है आगे आने वाले समय में भी सबसे इंपॉर्टेंट थीम रहेगा International Relation के टूल बॉक्स का। तो ये कहने वाले स्टीफन वॉल्ट हैं। अब स्टीफन वॉल्ट के बारे में आप बहुत चीज पढ़ सकते हैं और बहुत जगह इनके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इन्होंने रियलिज्म के बारे में काफी कहा भी है, तो आप जरूर पढ़ लीजिएगा नेट पे, मैं क्वेश्चन मार्क कर रहा हूँ। Which of the following is not the basic norm of the balance of power system? मतलब देखिए बैलेंस ऑफ पावर जो है रियलिज्म का एक कोर स्ट्रैटेजी है स्टेट का।
आपस में सर्वाइव करने के लिए। बैलेंस ऑफ पावर क्या है कि पावर बैलेंसेस पावर। तो जैसे मान लीजिए पाकिस्तान को इंडिया से डर लगता है तो चाइना के साथ उसने अलायंस कर लिया जिससे कि उसकी पावर मैच कर जाए। इंडिया ने न्यूक्लियर बॉम्ब टेस्ट किया तो पाकिस्तान भी न्यूक्लियर स्टेट बन गया, तो बैलेंस ऑफ पावर, ये बैलेंस ऑफ पावर कहलाता है। तो इसमें से कौन सा जो है बैलेंस ऑफ पावर का पार्ट नहीं है? ये कहता है आंसर कि other states are viewed as potential enemies, ये पार्ट नहीं है, जबकि मेरा कहना है कि ये बिल्कुल पार्ट है। और यदि आप देखें कि इसमें से कौन सा नहीं है, state want to increase their capability by acquiring territory, increasing their population और डेवलपिंग इकोनॉमिकली, पता नहीं बी भी हो सकता है। ये क्वेश्चन ठीक से फ्रेम नहीं है क्योंकि ये तो डी इन्होंने दिया है वो भी ठीक नहीं लगता है, बट एनीवेज मैंने क्वेश्चन मार्क किया, पढ़ लीजिएगा। अब इसको मैच करना है, मैंने सीधा आंसर दे दिया है ए, जबकि इसमें मॉर्गनथाउ भी हैं, वान डाइक हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और फिर से तीसरी बार जो है जॉर्ज एंड डैश, मैं प्रोनाउंस नहीं कर रहा हूँ, मेरी प्रोनाउंसिएशन बहुत बुरी हो जाएगी इनकी, it's such a tongue twister. ये तीसरी बार आ रहा है, नाम के बारे में उन्होंने दो दो बार बात कही है, तो आंसर ए है। अब इसको रोक करके आप देख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। आर्टिकल पच्चीस जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैं सीधा आंसर दे रहा हूँ। ये क्या कहता है, अब आप देख रहे हो कितने बार आर्टिकल जो है यू एन चार्टर का पूछ रहा है, तो आपको ये इंडिकेट कर रहा है कि भाई इसको पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो। ये सी है कि all U N member agree to accept and carry out the decision of the Security Council. Security Council किस तरह से बांधता है सभी स्टेट को, ये यूनाइटेड नेशन का बहुत बड़ा फीचर है। Which of the following has not been incorporated to Indian law either fully or partially? तो ये इसलिए आसान है कि कई जगह आप पढ़ेंगे, यदि आप आई सी सी के बारे में पढ़ेंगे, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट की, इंडिया ने उस स्टैट्यूट को साइन नहीं किया, इसको रोम स्टैट्यूट कहता है। तो और ये भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस स्टैट्यूट से इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट बना है, तो रोम स्टैट्यूट से इंडिया ने नहीं साइन किया है, एक और क्वेश्चन है जो अब यहाँ पूछा गया। और थर्ड क्वेश्चन है इसके हेडक्वार्टर कहाँ है, इसकी हेडक्वार्टर वही है जहां पे कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का है, हेग पीस पैलेस हेग में, जो नीदरलैंड में है। Which of the following statement is not correct regarding International Criminal Court? अब इसी आई सी सी के बारे में कहा जा रहा है, तो इसमें से ये कहता है कि नहीं है। अब ये तो बहुत ही ऑब्सक्योर है कि स्टैट्यूट जो रोम स्टैट्यूट था वो कब एडॉप्ट हुआ था, तो इसका डेट यहाँ पे जो है गलत है। ये यहाँ पे देखिए ये सही है दो हज़ार दो में, तो उन्नीस सौ अंठानवे इतना पहले नहीं आया होगा, दो हज़ार दो में ही आया होगा, इसलिए ये गलत है, ये गलत है, तो बाकी तीन सही है। बाकी तीनों को आई सी सी के बारे में पढ़ लीजिए। अभी आई सी सी फिर से जो है न्यूज में आया because रसिया ने जो क्राइम किया है ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट में, बुका में जिस तरह से लाश मिली है, ग्रेवयार्ड मिले हैं, उन सब के चलते जो है आई सी सी ने उन पे काफी सारे स्ट्रक्चर पास किए हैं। लेकिन उसका क्या असर पड़ता है, उनको जो है रसिया को यू एन यूनाइटेड नेशन की ह्यूमन राइट काउंसिल से भी जो है सस्पेंड किया गया है, लेकिन उससे भी उसे क्या फर्क पड़ता है।
In which year the U N General Assembly adopted the Convention on the Rights of Person with Disability? ये बहुत ही नोन क्वेश्चन है, इसलिए हमें भी याद रहता है। दो हज़ार छह में अडॉप्ट किया गया था, मुश्किल नहीं है। लेकिन ये उतना ही मुश्किल है कि एक कमिटी, जनरल असेंबली की फर्स्ट कमिटी, सेकंड कमिटी, उसने किस किस इशू पे थी, बहुत ऑब्सक्योर है। ए इसका आंसर है, पढ़ लीजिएगा नेट पे जाके, थोड़ी बहुत और पढ़ लीजिएगा। रीजन रजिस्ट्रेशन देखिए, end of cold war signified a shift from ideological politics in international relation. ये सही था क्योंकि जो वो आइडियोलॉजिकल वॉर भी था बिटवीन कम्युनिज्म, सोशलिज्म एक साइड में और कैपिटलिज्म, लिबरलिज्म, और तो ये तो सही है, ट्रू है। Religious fundamentalism is posing a threat to security, ये भी सही है, लेकिन ये इसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा है, इसलिए ये बी इसका ऑफिशियल आंसर दिया है और ये भी सही है। अब हम लोग आ गए हैं फाइनल टू थाउजेंड सिक्सटीन के पेपर थ्री में, मैच करने को है। अब ये आसान होना चाहिए क्योंकि आ, हम लोगों ने देखा बुतरोस बुतरोस गैली ने नाइनटीन नाइंटी टू में एजेंडा फॉर पीस लाया था, तो नाइनटीन नाइंटी टू से नाइनटीन नाइंटी सिक्स के बीच में उनका रहा होगा, तो बी का फोर और बी के फोर से जो है आपको फिफ्टी फिफ्टी गेम हो जाता है। और इसमें कोफी अनान को आप इसलिए याद कर सकते हैं कि ये दो हज़ार छह तक रहे थे, तो ए का थ्री है, तो ए का थ्री एंड बी का फोर, और कुर्ट वाल्डेन जो है वो सबसे पहले जो आप दिखता है वो आप डाल दीजिए, तो वन, सी का वन, और इससे क्रैक होती है। ये याद कर लीजिए। इससे ही आपको क्या क्लू मिलता है कि जो आठ नौ जो यू एन के सेक्रेटरी जनरल हुए हैं उन सब का टाइमलाइन एक बार जरूर आप देख लीजिए UGC-NET एग्जाम के लिए। Which of the following right is not included in the second generation human right? Laddu question, three generation right जानते हैं। फर्स्ट जनरेशन जो है सिविल राइट्स हैं, like right to free from torture, slavery, freedom and equality and all. जो सेकंड राइट, जो सेकंड जनरेशन राइट जो है वो है socio political right, sorry socio economic right की एजुकेशन, हेल्थ, हाउसिंग ये सब मिले, तो इसको छोड़ करके बाकी सब सेकंड जनरेशन है। थर्ड जनरेशन जो है वो आपका कल्चरल राइट्स हैं, ग्रुप राइट्स हैं, एनवायरमेंटल राइट्स हैं, like that. Which one of the following peacekeeping operation of the United Nations is not an example of first generation peacekeeping? अब आपको नेट पे जाके ना first generation peacekeeping operation पढ़ लेना चाहिए। ये वो था जबकि बहुत ज्यादा पीस कीपिंग का जो कॉन्सेप्ट था यूनाइटेड नेशन में बहुत डेवलप नहीं हो पाया था। और आपको पता है कि पीस कीपिंग एक एक कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ, यूएन चार्टर में पीस कीपिंग का जिक्र भी नहीं मिलता है, ये किसी चैप्टर में लिखा हुआ भी नहीं है। चैप्टर सिक्स और चैप्टर सेवन के बीच की ये बात है, इसलिए इसको चैप्टर सिक्स एंड हाफ कहते हैं। तो इसमें इसको छोड़ दीजिए, अब मैं कमेंट नहीं कर रहा हूँ, ये तीनों जो है फर्स्ट जनरेशन के एग्जाम्पल हैं, क्यों नहीं है इसको नेट पे जाके पढ़ लीजिए। और ये बहुत ही आसान है क्योंकि इसमें फ्रांसिस फुकुयामा और वॉलस्ट्री जैसे लोग आते हैं जो कि बहुत ही नोन हैं, वॉन न्यूमन गेम थ्योरी के लिए आते हैं, मॉर्गनथाउ क्लासिकल रियलिज्म के लिए। आप इसको मैच कर सकते हैं। इमैनुअल वॉलस्टीन जो है उसको आप जोड़ दीजिए डिपेंडेंसी थ्योरी से, तो ए का फोर, ए का फोर और क्रैक हो गया। बाकी मैच कर लीजिए, बहुत आसान है और बहुत पॉपुलर भी है।
रीजन एजर्शन देखिए, non alignment policy was more relevant during cold war period, ठीक है, ये तो ट्रू है। और non aligned country are divided on ethnic and religious difference, ये भी ट्रू है, लेकिन ये इसको एक्सप्लेन नहीं करता। बी इसका ऑफिशियल आंसर है जो मेरे अनुसार से भी सही है। नेक्स्ट एजर्शन देखिए, American foreign policy supported the democratic regime, true है, जनरली वो सपोर्ट करते हैं, लेकिन कभी कभी at times the military system were also supported. आप पिनोसेट का याद कीजिए चिली में, और पाकिस्तान के मिलिट्री रेजिम और कई जगह के मिलिट्री रेजिम को वो सपोर्ट करते रहे, ये भी ट्रू है, तो लेकिन उसको एक्सप्लेन नहीं करता तो बी होगा, ठीक है। Which of the following statement are not true of dependency theory? जब इसको आप पढ़ेंगे तो यहाँ पे अटक जाएंगे। आ, ये industrialization leads to new form of democratization and equity in world global order. यदि डिपेंडेंसी ये बात कहेगा तो फिर डिपेंडेंसी क्या है? डिपेंडेंसी तो यही कहता है कि जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है, ग्लोबलाइजेशन है, ये सब ग्लोबल कैपिटल स्ट्रक्चर का मैनिफेस्टेशन है, जिसमें कि कोर कंट्री जो है नॉर्थ के वो फायदे में रहते हैं, अनइक्वल एक्सचेंज होता है, और जो डेवलपमेंट का जो दावा किया जाता है डेवलपिंग कंट्री में वो तो समझिए कि एक तरह से अंडर डेवलपमेंट है या नॉन डेवलपमेंट है। यही डिपेंडेंसी थ्योरी है। तो सी को आप हटा दीजिए, C only. Uniting for peace resolution जो है एक बहुत फेमस रिजोल्यूशन है यूनाइटेड नेशन का, जो कि एक्शन प्लान के बेसिस पे था। अब इसके बारे में यूनाइटिंग फॉर पीस रिजोल्यूशन के बारे में पढ़ लीजिए। बेसिकली ये कहता था कि कभी कभी ऐसा होता है कि सिक्योरिटी काउंसिल में वीटो के चलते जो है सिक्योरिटी काउंसिल कोई डिसाइड नहीं कर पाता है, तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ऐसे कंडीशन में हाथ पे हाथ धर के नहीं बैठेगी और वो अपने मामला अपने हाथ में लेगी वर्ल्ड में पीस को एस्टेब्लिश करने के लिए। जैसे अभी मान लीजिए यूक्रेन में कोई बात नहीं बने और बार बार रसिया वीटो कर दे तो फिर यू एन जनरल असेंबली कुछ करेगी। वैसे क्या करेगी यू एन जनरल असेंबली? एक तरह का पार्लियामेंट है यूनाइटेड नेशन की और सिक्योरिटी काउंसिल उसका गवर्नमेंट जैसा है। पार्लियामेंट के पास क्या पावर होती है? उसके पास अपनी कोई फोर्स वोर्स तो होती नहीं, सारी जो पावर है तो सिक्योरिटी काउंसिल के पास में। एकिसन प्लान इसलिए कहते हैं कि मिस्टर एकिसन ने ये जो एजेंडा बनाया था उसी के बेसिस पे ये हुई थी resolution pass, very famous resolution. अब यहाँ पे ट्रूमैन डॉक्ट्राइन को भी याद कर लीजिए, इसको पॉलिसी ऑफ कंटेंटमेंट कहते हैं, जिससे कि कोल्ड वॉर की शुरुआत हुई थी। उसमें रसिया या यू एस एस आर के जो कम्युनिस्ट एक्सपेंशनिस्ट टेंडेंसी था उसको थर्ड वर्ल्ड कंट्री में रोकने के लिए सारे उपाय करने थे। और एजनहावर एजनहावर का जो प्लान था उसमें एजनहावर का एक स्पीच को याद कीजिए जो कि atom for peace speech very famous nineteen fifties में उन्होंने दिया था यूनाइटेड नेशन में, जहां की एटॉमिक एनर्जी का यूज पीसफुल मीन्स के लिए करने की बात थी। और वो कौन नेशन कर रहा था? जिसने पहला एटम बॉम्ब गिराया था। इसको बोलते हैं hypocrisy. Balance of power is an important principle of realism. ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, realist thought in balance of power उसी का है, ये सब लड्डू क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन का हमेशा इंतजार कीजिए। According to Iris L Cloud Junior, कौन इसमें से पावर के मैनेजमेंट के लिए डिवाइस नहीं है? तो यदि आप देखेंगे तो आम, Arms control, arm control जो है वो कैसे पावर का डिवाइस हो सकता है, बाकी सब मतलब मैनेज करने के लिए ठीक है। कंफ्यूजिंग आप वर्ल्ड गवर्नमेंट आर्म्स कंट्रोल में कर सकते हैं इसका ऑफिस आंसर मेरे हिसाब से आर्म्स कंट्रोल है, चेक कर लीजिएगा, मैं उसके साथ जा रहा हूँ। How many Asian countries are member of G twenty, very good question. वैसे ये सब नंबर को जोड़ना होना अच्छी बात नहीं होती, लेकिन ये जरूर जोड़ना चाहिए कि जी ट्वेंटी जो सबसे इंपॉर्टेंट अभी ग्लोबल आप कहिए इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन है इंटर गवर्नमेंटल, उसमें एशिया के सात कंट्री हैं। कौन कौन देख लीजिए, China, India, Indonesia, Japan, Saudi Arabia, South Korea and Turkey. Turkey को लेके आपको कंफ्यूजन होगा कि आधा एशिया आधा यूरोप में है, लेकिन इसको एशिया का ही मान सकते हैं। रॉडगॉन जो उसके प्रेसिडेंट हैं उसका नाम भी याद रखिए, बहुत ज्यादा बोलते हैं, कई कई इश्यूज पे कंट्रोवर्शियल बयान देते आए हैं। तो सेवन, इसमें यह भी याद रखिए जी ट्वेंटी में कि इसमें उन्नीस तो कंट्री हैं और बीसवां जो है यूरोपियन यूनियन है, और यूरोपियन यूनियन जो है वो इस तरह से कई और ऑर्गेनाइजेशन में भी एज ए कंट्री शामिल है। और ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि उसमें एक्चुअल जी ट्वेंटी में कितने कंट्री हैं, ये आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया जाता है। आप बीस लिखेंगे सोचते हुए कि G twenty no, nineteen country, one European Union. Modern state system with its territorial sovereignty came into existence first in Europe in the wake of, ये लड्डू क्वेश्चन है, आप सब जानते हैं कि ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया से ही मॉडर्न स्टेट सिस्टम प्रकाश में आया। Which of the following statement are correct regarding Economic and Social Council of United Nation? मैंने सीधा आंसर दे दिया है सी, वन टू एंड फोर, मतलब कि थ्री जो है वो नहीं है, बाकी सब है। अब इतना डीप में जो है इसॉक के बारे में, इकोनॉमिक सोशल काउंसिल के बारे में जानना आसान नहीं है, तो आपको इंटरेस्ट है तो आप इन सबको पढ़ के जाइए। यू एन के बारे में बहुत कुछ पढ़िए यदि आप UGC-NET में जा रहे हैं। मैंने I R guide में सफिशिएंटली दिया है, लेकिन इतना दूर तक तो नहीं दिया है। According to Karen A Mingott, नाम सुनते ही आपको लगेगा बाउंसर आ गया। Which of the following condition is not essential to make first generation peace keeping operation most effective? फिर से वही क्वेश्चन आ गया कि what is the first generation peace keeping operation. लेकिन ये क्वेश्चन इसलिए आसान है कि ये कॉमन सेंस से सॉल्व हो जाता है। आपको ना तो इस महान व्यक्ति का नाम जानना है, ना ही ये जानना है कि ये क्वेश्चन क्या, मतलब एग्जैक्ट इसका आंसर क्या है। ये कहता है कि first generation peace keeping operation को इफेक्टिव बनाने के लिए क्या चाहिए। और आप यहाँ पे देखिए, यहाँ लिखा हुआ है कि U S forces must also be present in the peace keeping operation. ये क्वेश्चन सेटर ने आपको हेल्प कर दिया है। ऐसा आउटलैंडिश क्रूड स्टेटमेंट दे करके इसने आपका काम आसान कर दिया है। क्या आप सोचते हैं कि एक पर्टिकुलर नेशन स्टेट के फोर्स को आप यूनाइटेड नेशन के पीस कीपिंग ऑपरेशन में खड़ा रखेंगे? ये कभी हो सकता है? इसलिए इसको काट दीजिए, तो एक ही चूंकि नॉट करना है तो आपका आंसर सॉल्व हो गया। Common sense question, use this, use your common sense during the exam. इसी कॉमन सेंस और अपने विट को और अपने माइंड के पीसफुलनेस को यूज करके आपको दस परसेंट जो है क्वेश्चन को सॉल्व करना है। साठ परसेंट की आपको तैयारी करके जानी है, मतलब आप हिट करेंगे और आप UGC-NET कंप्लीट करेंगे हंसते खेलते।
इसको मैच करना है, ये बहुत ही आसान है क्योंकि वही है वो एजेंडा फॉर पीस की जो चार है ना, preventive diplomacy, peace keeping, peace making, उसका एक्सप्लेनेशन है यहाँ पे। तो जैसे प्रिवेंटिव डिप्लोमेसी, तो आप यहाँ देख लीजिए, it involves developing social, political, economic infrastructure to prevent further violence. ये तो पीस बिल्डिंग है, ये जो है पोस्ट कॉन्फ्लिक्ट पीस बिल्डिंग है, डी का टू है, तो डी का टू और इससे आपका ये क्रैक हो जाता है। बाकी सबको मैच कर लीजिएगा, जैसे ए का थ्री है, preventive diplomacy, it involves confidence building measure, fact finding and preventive deployment of U N authority. तो इस तरह से आप पढ़ लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे उसकी एक्सप्लेनेशन है। अब इसका जो क्रम है हम लोगों ने देखा, पहले ये है, उसके बाद पीस मेकिंग है, फिर पीस कीपिंग है, फिर पीस बिल्डिंग है, तो ये क्रम में ही है। और फिर ये एजेंडा फॉर पीस है, ये बुट्रोस बुट्रोस घाली ने इसको लिखा है। तो कितने क्वेश्चन इससे आपको निकल जाते हैं। सो डियर स्टूडेंट, इससे पहले कि हम आपको खत्म करें और बोलें, आपने एक बार फिर से देखा होगा कि इसमें कई बाउंसर क्वेश्चन है, कई अर्बिट क्वेश्चन है, लेकिन टोटल आप गिनिएगा, मैंने आपके लिए काउंट नहीं किया, आप देखेंगे कि साठ परसेंट क्वेश्चन ऐसे हैं जो आप सीधा हिट कर सकते हैं यदि आप रियली आपने तैयारी किया है तो। मतलब आपने तैयारी नहीं किया तो आप तीस परसेंट क्वेश्चन करेंगे, लेकिन यदि आप UGC-NET लेवल की तैयारी करके जाते हैं, मेरी गाइड देखते हैं, ये सारे क्वेश्चन को देखते हैं, उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को दिमाग में लाते हैं, कुछ इन्फॉर्मेशन को याद करके जाते हैं, बस यही तो तैयारी है एक दो महीने की, तो आप साठ परसेंट हिट करते हैं। और दस परसेंट जैसा मैंने आपको बताया कॉमन सेंस से, बाई फिल्टरिंग, बाई जिसको रिमूव करना बोलते हैं, आप आप हटाते हैं कि ये जरूर गलत होगा, uh, इस तरह से आप गेस करते हैं, इंटेलिजेंट गेसिंग करते हैं, एलिमिनेशन की टैक्टिक्स अपनाते हैं, फिफ्टी फिफ्टी गेम खेलते हैं, इन सब को करके आप आंसर से आप पहुंचने की कोशिश करते हैं, लैंग्वेज को यूज करते हैं, इन सब से जो है, और अंत में कुछ नहीं समझ में आया तो जितने मान लीजिए दस क्वेश्चन बच गया तो सब में ए ए ए ए ए या B B B B B, ऐसा कभी ना करें कि सब में अलग अलग दें। इससे दस में से आपको टू या थ्री क्वेश्चन सीधा सही हो जाएगा और वो भी आपको जो है कंप्लीट करवा देगा। सो ओके डियर स्टूडेंट, यदि आपको पसंद आया हो तो आप शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और डाउनलोड करें गाइड। तीन गाइड जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एक है एंट्रेंस गाइड जो मैंने पिछले साल लिखी थी, very very comprehensive guide for U G C NET. इस बार मैंने उसको और एक्सपेंड किया है I R के पॉइंट ऑफ व्यू से I R guide, और थर्ड है मॉडल क्वेश्चन पेपर। ये तीन गाइड को आप जरूर UGC-NET के लिए यूज करें, इस तरह से मुझसे जुड़ें और मैं कोशिश करूंगा, अपनी पूरी ताकत लगाऊंगा कि आपके एग्जाम के पहले चार चारों राउंड, अभी तो थर्ड को खत्म करेंगे एक दो दिनों में और फिर चौथा राउंड को खत्म करेंगे, उसके साथ ही जो है लगभग सारे पेपर हम एनालाइज कर चुके होंगे। और उन चारों पेपर को जब आप एक बार देखेंगे एनालिसिस तो आपको इतना नॉलेज मिलेगा कि वो सबसे अच्छा आपकी प्रिपरेशन होगी। मेरा व्यू यही है कि आप चार पार्ट को एक बार देखें और देखें कि I R में किस रेंज के क्वेश्चन आए। So okay, bye, see you again very soon.